कि अबी नौ बजे हैं अभी वीदे पीपल का कंसेप्ट बताने की बताने का वक्त हो चुका है मैं सुधी राज सिंग सर से विरंति करता हूं कि कुपयाओ अपना कंसेप्ट कंसेप्ट का वक्त वे दे जी आज हमने दिल्ली में जो कंसेप्ट का चार साड़े-चार मेने की मेहनत का जो असर है उसको पहली वाद देखा जो वीदा पीपल के जितने भी सक्रिये लोग हैं जो कंसेप्ट को समझ गए हैं जो जान गए हैं वो साधान से लोग मतलब उनमें कोई आदमी ऐसा नहीं जो पहले से जानता हो या पहले से लोगों को एकटा करने का काम करता हो ओ यहीं से सीखें यहीं से जाने और उनों लोगों को मोबिलाइस किया उन को कंसेट बताया तो यह मान के चले थे कि न दिली मेंना दरसल लोगों को एकटा करना सबसे मुझ्खक काम है गाव में आप जाके खड़े हो जाइए और कहिए कि मैं जावाल से मिलने आया हूं तो गाव मैं दो सो तीन सो चार सो आदमी बहुत आराम से खटके हो जाएगे किसी कस्पे में जाएं तो वहां भी आराम से महले में खटते हो जाते हैं आदमी खा लिए के दो कि साम को चौपाल के लोग आने हैं तो वह आ जाते हैं आपकी पास सुनके चले जाते हैं मगर महानगर में और महानगर में भी खासतार से महानगर में क्योंकि दिल्ली जो वासा हुआ है गर ऑप जो world city बोलते हैं व क्वाल शिटी का मतलब एं जिसके सात दरवाजे होते थे कसमिरी गेट लाहोरी गेट पर थे उस दिवारे के अंदर की जो डिली है ंस्त के लोग है और सबices के नह cham 狐त्हक 16 अजयानी से पंजाब सभी सबस्दोडफ के लोग है और सब के पास में बड़े संसादन हैं और यहां अच्छी होती है तो यहां मुव्मेंट को चलाना या लोगों को बताना बड़ा मुश्किल है और यहां कराय के आदि बहुत मिलते हैं अगर आपने कोई रैली वज़ारा करनी है तो यहां बैनर पटी सही तो आपको पांच सुरुपे साथ सुरुपे पर आदमी के हसाब से मिल जाता है यहां बिजनिस चलता है इस बात का जितने भी लोग डिली में रैली करने आते हैं रामनय मैदान में अगर आप सर्वे करेंगे तो उनमें एक ही चाहरे मिलेंगे मगए जंडे बिल्ले अलगर हुए उनका तय है कि उनको पांच सुरुपे या साथ सुरुपे मिलता है खाना मिलता है और वो किसी का भी जंडा उठा लेते हैं वो रोज उनका यही काम है तो यहां बहुत सारे संथनों के हैड़ और गीडर है उनमें बड़ा आपस में जूतम पत्रम रहती है और वो इखटा तो होना चाहते नहीं इसलिए दिल्ली में लोगों को इखटा करना या लोगों स किया और दोस्टों का मतलब है कि जो लोगों को concept पसंद आया और जो उन्होंने मेहनत भी वह बहुत बढ़िया की क्योंकि दिल्ली में दो सो आदमी अच्छे-च्छे के इखटे नहीं होते या बहुत लोग आते बाहर से समझने के लिए समझ में आ रहा हैं कि path कितने लोग हैं जो कंसेप्ट से समझ चुकिए यह इसने लोग हैं यह यह पक्के लोग हैं तो आदयों ने enough लिका आया है कि खाना अपना खाना है तो आदे से ज्यादा लोगों ने हाथ उठाए कि वो पनाठे और अचार भी लेके आए हुए हैं और वहाँ खाना इतना था कि खाना बाद में बच गया ये बात बड़े अच्छी हुई और ये जो मीटिंग दिली में जो दो सो आदमियों की लगी है इसमें कम से कम दो लाक रुपे खर्च होते है लोगों को बलाना फिर उनकी खाने करना का रिजमेंट करना माइख है पानी है चाय है नास्ता है ये सारा मिलाके के दो लाक रुपे वड़े मजह से खर्च हुआ जाते हैं मगर हमारा वहां सिर्फ इतना पैसा खर्च हुआ कि तलग राजी ने दो बन लाएते बनवा के वह मिटिंस के लिए है आप और लोगों ने इतराज कि आप ने जो जगे ली है वह एक सब्राइब है हाला कि आप यह मिनिस्टर मन्तरी हमिनिस्टर के कि के जो हां कैया है वह कापने वो का लिए से बीच नहीं है और 2 साल मुझसे बड़े हैं इसलिए कहने को तो वह बाइघ हो शकते हैं वह वेकति वेदर पीबल में चार महिने पएले आचके हैं और वह वेदर पीपल के ISPOG भी है और इससे भी बड़ी बात है कि वो समर समाज के बेखती है और वहां उन्होंने जो समर समाज की भूमी का होती है पूरी वहां उन्होंने निभाई और सारा काम बहुत बड़े रहा फिर वहां एक कॉमन डिशन हुआ सबसे मिलके कि जो दसेरा है हमारे जो लोग है दसेरा नही मनाते और वो जो यह नवरात्रे आते हाला कि जो अठमी यह अठमी के जो उपोसत है वो हमारे ही है मगर अभी बताने में बहुत टाइम लगेगा लोगों को समझने में इसलिए उसको छोड़ दो तो दसेरे और अठमी पर हमारे लोग मायूस हो जाते हैं कि वो क्या करें तो यह बात और होई कि फेस्टिवल देना चाहिए उन लोगों को फेस्टिवल देना चाहिए तो हर साल पूरे भारत में दसेरे से अगला संड़ होगा क्योंकि नागपूर में तो हम धक्रिते संभ्टीब नागफित्स कह पते होते हैं तो जूमना कुछ जाता है दसरे पर अ पिछले तीन साल से लगाता रहे पिछली वार को नहीं हुआ इस बार भी है तो जो अगर ना लगा पाए तो उनके लिए था कि दसरे से अगले दिन जो संडे पड़ेगा उसको सब लोग इखटे हो पिक्निक के रूप में मनाएं जहां कोई बाग है बगीचा है पार्क है या चोटी मुली जगे वहां लोग मिलें आपस में और वह अपना धम का दसरा मनाने का क्योंकि संडे को हमाई लोग खाली रहते हैं संडे को चुक्ती होती है तो मनाएं तो यहां ब्रुद्धा गाड़न में कुछ फैमिली इखटी होंगी दस बीस तीस पचास फैमिली जो भी होंगी और वह इ preserve art करेंगे हर साल क्रिये fix वहां ये носिजज जा रहा है तो वहां बिल्गुल जैसे मीटिग Ko olha शुना रही हर वैक्ती को आफीशinea कि उख्वार बहुत परिजा समय बहुत पर अबए पूरकि यह बुड़ का नियम के संग जब खाना खाएगा उसमें भेद भाफ खतम और्याइगा three dak कई परबर हो जाएगा इस में जो परिवार क्षी तोढ़ाएगा तो ऐसे एक खुशी की ल ór समय दोड़ी जैसे ही वो अचार खुले और चार की महग दोड़ी उससे ज्यादा चेहरे लोगों के चेहरे पे खुशी चंकी और काई करम अपने जो देश्टे के लिए परिवार को मिलाने के लिए और वीदा पीपल जोडने जो जोडने का जो काई करम था वो सफल रहा जाएंगे अपने गु्रूप पर लगाएंगे अपने फेस्बूब पर लगाएंगे और अब ये वी का जो लोगो है यह हम बचाएगा ऐसी बात मों तैहाद को कि अब हम भी लगाएँगे सारी बातें वहां बहुत अच्छी रही वहां जितने भी लोग आए थे वह सब अपने अपने जितने भी काम थे, उनको भूलकर सुब वीदा कीपल वह रहुए तो म mínimo you अब इते हैं तो मेसम में उद्धिस क stud है सिक चाईए सुख की लड़ाई है हमको सुक चाहिए वगThere Ridge क्या होता है अगर उसको यह पता नहीं है तो अलग बात है मगर वह समझ जाएगा तो ये कहगा सुक कैसे मिलेगा तो सीधा सा मतलब है कि वह स्कु कैसे मिलता है सुख वैसे मिलता है कि अगर हमारा दुख चला जाए तो हमारे पास जो बचेगा वो सुख होता है हर प्राणी के अंदर सुख होता है दुख उसको कवर्क लेटा है धक लेता है अगर उस दुख को निकाल नहम चला जाए तो सुख तो पहले से मौजूद है जैसे जब बच्चा पैदा ह होता है तो दुक्क नहीं होता वह तो खेल कर रेता है उसका दुक्छ होता है जब उसके पेट में भूख लगती है तिए पो रोता है और उसकी अगर सांत हो जाएट हो तो फिर हसने लगता है न हम चुर्की बड़े बच्चे हैं और ज्यादा देश है उसमें अपने लोगों का सुख चाहिए तो अपने लोगों का ही सुख क्यों चाहिए अपने लोगों को समल बोलते हैं पुराने समय में तो समल का ही सुख क्यों चाहिए क्योंकि वमर तो पहले से ही सुखी है उसके पास सुख की सब चीज है उसके पास इज्जत है मा पास सारी जमीने हैं, उसके पास में सारी दुकान हैं, उसके पास में सारी इंड़ेस्टी है, उसके पास में काम करने का अधिकार है, उसके पास में सारे रायट है, और वो आज की सितनी में कानून बना भी सकता है, और बिगालने की पोजिशन में भी है, और वो देश के जतन संख्या संविधान यह कहता है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी सुख में है उसको उतना पानी मिलेगा देश में उतनी जमीन मिलेगी उतनी मौके मिलेंगे उतनी मौके उतनी नौकिया मिलेंगी उतना ब्यापार मिलेगा और यह मिलेगा संविधान मे की कि या वस्फे तो फिर अपको जिस तारी में तो आपको गान्या मिलेंगी। अथनी इस्सेदारी में मिलें तो आपको बेज़ाती मिलेंगी। इस तदारी में तो तो आप पित ऊंपितों कि युह कुछ नहीं आईगा तो चाल राख संग्ठन में तो अपनी तो कैसे किसाल्टोंन है को वहांद हमारी जो समस्य यहां है जो हम देखते नहीं हैं और हमको देखने नहीं देते हमारे नेता संग्ठनों के या हमारे जाती के जो नेता बने हुए हैं वो हम को नहीं देखने देते क्योंकि अगर हम इन्हें यह देख लिया कि हम अलग-अलग रहने से पिटते हैं और इखटे रहने से हम पीटने की इस्तितिम जाते हैं तो हमारा बचाब तो अपने हो जाएगा क्योंकि जो डिफेंस है जो हमारी मिलिटरी है वो क्या कहती है बैस्ट अटेक बैस्ट डिफेंस अटेक यानि कि आपकी जो सुरक्षा है वो सबसे पहले हमला करने में है यानि इससे पहले आपके ऊपर कोई हमला करे आप उ खटे होके और कानून बनाने वाली पोजिशन ना जाओ तो जब आप कानून बनाने वाली पोजिशन में आ जाओगे तो फिर आपके कानून पर हमला कौन करेगा फिर तो आपने अटेक कर दिया ना आपने पालिया मेंट के सम्विधान की बनाने वाली कंपनी पर टेक करके उ इस महापर ये लिखने के लिए हैं कि हमारे भारत में जितने समझ लोग हैं उनको रोजगार की गारटी मिलनी चाहिए, उनको ये काम मिलना चाहिए, उनको इज़त मिलनी चाहिए, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, ना आपको पढ़ना है, ना आपको लिखना है, ना काम करने वाले के लिए सजा होगे आप Neintai होना है बस और उखचा होने के लिए क्या करना है आपने दूसरे साथियों को बोलना थाय कि बच जाएंगे अगर जोड़ जाएंगे तो पंकि जैसा ही आप जोड़ जाओगे फिर वहां आपका प्रिचनिदी है या उसे कि आपकी बात माननी पड़ेगी वना इस तो और फिर आप प्रूर बना लोगे आप पूरा पैसा भी दूंगा आप मेरा माल खैकते रेना वना रहा हम कभाई हम खोड़ेते हैं वहरी करने वाले मजढ नहीं बोलते आदमी के पास में भूत बढ़ियाइजा करेगा क्या करेगा वह पूरा है तो चलाने वालों से कंपनी होती है इसलिए कंपनियां बंद हो जाएंगी या फिर उसमें हमारा हिस्सा होगा जब हम इखटे हो जाएंगे ताप कोई आदम यह कहे कि मार्केट में हमारा हिस्सा होगा अरे जहां संख्या एक सो पंदै करोल लोगों की है हमारी अपनी तो खईदार करोलों लोग जो सामान खईद रहे हैं तो बजार किसका है बजार बेचने वाले का नहीं होता कभी बजार कभी किसी दुकानदार का नहीं होता, बजार उसका होता है, जिसके खरिदार होते हैं, क्योंकि किसी ने बहुत बड़ीया दुकान सजाई, बहुत बड़ीया सोरूम खोला, और वो ये भी कह दे के मैं एक के साथ एक मुफ्त देता हूं, या वो ये भी कह दे के मैं दुकान तो हम ही है तो मार्किट हम है तो दुकान भी हम खोल सकते हैं हमें खोलनी चाहिए मगर तब खुलेगी जब इखटे होंगे उससे पहले नहीं खुलेगी कोई कहता हो के सामाजिक इस्ट्रक्टर से हम संस्कृतिक बद्दाव है उससे हम सारा काम प्याद देंगे या बद्द्धार्ट बनाने से हमारी समस्या दूर हो जाएगी तो हो जाएगी इसमें कोई शक नहीं है उसके लिए खटा तो होना पड़ेगा क्योंकि एक मत का लोग करने के लिए खटे तो करोगे एक मत आप कोई साभी एक मत के हो जाओ पर उप्रुद्ध भारत में बद्द बद्दिष्टे बावा साब ने उस समय हमारे महापुर्सों को देखा कि बुद्दिष्टे इसलिए बुद्दिष्ट पता के गए नगर आप बुद्दिष्ट भी ना बनना चाहो तो ना बनो कोई दिक्कत नहीं है आप एक सो पंदे करोड़ लोग खड़ इखटे हो और इसलिए किसी मत में दम नहीं होता उसके पीछे जो लोग इखटे होते हैं उसमें दम होता है आप कहे दो के एक सो पंदे करोड़ लोग आज से हमारे मत का नाम है चम्मच तो जो चम्मच मत का नाम है वही पाफुर हो जाएगा वही दुनिया में फिरमस हो जाएगा क्योंक एक्रक्टुणों में बटे रहूर, बैठे रहूर, कुछ भी कहते हरो, कहते हरो के हमारे ऐसा है, हमारे वैसे हैं, तो भी आपकी बात नहीं माने जा सकती, क्योंकि आपके पीछे कोई है नहीं, इसलिए जो सम्मिधान का बल है, वो संख्या बल मं है, और हमारा चीज़ जानता हूं, मैं राजनीती का गरू हूं, मैं प्रॉफिसर हूं राजनीती का और वो कुछ भी कहता रहे, वो काम्याब नहीं हो सकता है, क्योंकि सम्विधान में तो जन्रबल चलता है, सम्विधान ये कहा कहता है कि कोई पीएचडी आदमी है तो उसकी बास कर लोगे, जितना ज्यादा कंसेंट इखटी कर लोगे, जितना ज्यादा लोगों को इखटा कर लोगे, सम्विधान उतनी आपकी बात मानेगा, और तबी तक मानेगा, जब तक सम्विधान लागू है, क्योंकि अगर सम्विधान लागू नहीं है, तो सम्विधान कह देग इसलिए इक्षटा भी होना है तो टाइम से इक्षटा होना है और इक्षटे कैसे हो गए बैए पोर्टल से 142 लोग है यह भी इक्षटा कर सकते हैं क्योंकि 142 लोग अगर अपनी जम्मधारी संदे आज दिल्ली की मीटिंग होई तो इसमें जो साथ ही है उन्होंने अपनी जम्मधारी संदी और 200 लोग वह इक्षटे कर दिये उन 200 लोगों को आज हमां कंसेट बताया समझाया उसमें सम लोगों ने कहा के कंसेट बहुत अच् सिखाएं कि जुड़ना है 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 करने का काम है पहले हमारे दमाग में आया कि बहुए सब्रेश की पैसे किये हमने सभा लगाई महां इंकी दावत भी की इनको बुलाया और अफसोस की बात यह है कि जोडने जोडने पर एक आदमी नहीं बुला हुआ मना किशनी किया का सबने हैं तो हमें समझ lot कि छुपी हुएक्षा है यह यह कहा रहें और मेरे मेरा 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 चला रहे हैं और नेता महां और तो थे का थे मैं नेता को के आङे पहला नेता मालने तो हम तो उश्य को माल लेंगे तो नेता कैते हम तोकभी हट्टे होंगे नहीं तो हम लोग किस-किस पना नेता मालने दी तो बड़ी दिक्कत हो गई और वयों खट्टे के हमारा समझान खर father दिया दो पहल अठारे का निकाल के फार्ग दिया सारी नेता भाग के छोड़ के हमको कोई नहीं आया पर नेता खटे नहीं हुए हमारा उस एस एस टी एक्ट्रू बचाने के लिए तो फिल लोगों ने कहा कि भी हमी खटे हो जाते हैं तो लोग खटे हुए तो जब लोग होके सड़क पे ढगे दो पहल को तो मैं तुम्हारी बात मानता हूं तुम्हारा पन्ना जो कुछ लोगों ने फाल के पहल दिया था मैं उसको जोड़ देता हूं तो इसका मतलब सम्मिधान में ताकत है अगर आप इखटे हो जाते आए तब समिधान आपकी बात मानेगा औ मैं इसको नहीं जोड़ सकता तो सम्मिधान आपका पन्ना कभी नहीं जोड़ पाता इसलिए सम्मिधान में ताकत नहीं है सम्मिधान में ताकत इखटे हुए लोग देते हैं कि सारे बिखरे हुए जो लोग हैं संक्या बहुत हो सकती है मगर वह संविधान की ताकर नहीं है वह संविधान की कमजोरी हैं वह संविधान की बीमारी हैं वह संविधान को मार रहे हैं जो संविधान अलग लग काम करते हैं वह रोज संविधान की हत्या करते हैं वह रोज सं संभीधान खत्रे में लगा दिया तो क्या करते पैसे गा समयधान चबादेंगे संम्दान की पार्शलण लगवा देंगे प्रेंबल कोपड़ेंगे संभीधान ग्याता आजाएगा कोई ना कौई यहां जो एक एक अर्ट की व्यक्रण्ड़ सब्षार होता है यह सम्धान कार ने से कहां सम्धान तो साफ कहता है कि पढ़ने से नहीं कुछ लोगों का का मैं वो पढ़लें वussia काम काम अगर है तो इक हने का तब बचता हो है और बचया संग्णित रहो ये और ये मेरे पर देदेंगे क्लिने दना संग्टित रहने का मतलब समझते हूं अब यह निरे घदे थोड़ी है कि इनको इतना भी समय नहीं आता है कि उसका तो रोजी रोटी बंद हो जाएगी भारत में जितने क्योंकि रोजगार चनद लेना रोजगार है और यह एक दूसरे को कुछ नहीं कहते क्योंकि यह रोजगार करते हैं तो सारे छी लोग लोग वेकार है संठन ऐसा करता है चंदा खाता है अरे बाई देखो हम केते हैं कि हमको तुम गलत सिद्ध कर दो तुम सब लोग ठीक हो अच्छे हो और तुम अलग अलग रहके काम करना चाहिता तो करो अगर परणाम कहा आए परणाम तो बताओ ना रिजल्ट कहां आए बहुं तो आए हैं जो बावा साब कारवा लेके आये थे आगये तक वह कारवा तो पीछ चला गया वावा साब कितने समझदा आते क्या केते थे वावा साब कारवा अगर तुम्हारे बसकी आगे बढ़ाना नहों तो पीछे मच जारे देना उनको पूरा डौट था किनिकम में लोग हैं यह तो हमने गाएगे इसा की जानगा हुआ है तो हम अपना काम उन पर क्यों छोड़े जो नेता यहां रोजी रूबी के लिए हैं और नहीं बात मानने या माने अगर अपना काम उन पर ना चोड़े वन्ना हमारा काम खराब हो जाएगा ये ठीक ऐसे जैसे कोई घर में आए और वह आपका खाना पकाई और बेकर खाना कर दे और खाना खराब हो जाए और आप फिर भी दुवारा उससे कहो कि भाई या तू खाना बनाएगा वो किसी काम का नहीं है तो भाई जैसा टूटा खुटा बनता है हम ही बना लेंगे बस यह सोच के वीदा पिपल में ऐसे ही बस लाजनी नेता है उनको छोड़ कर हर आदमी परिषान है हर आदमी चाहता है जुड़ना और हर आदमी को यह समझ है यह नेच्टर समझ है को तो जुड़ना है तब बचेगा इसका प्रिडिनाम यह देखा कि वीदा पिपल में जितनी तेजी से लोग जुड़े और जितनी में 200 आदम नहीं खटे होते हैं, अगर 200 आदमें दिल्ली में खटे करती है, साधान लोगों ने, तो चारसो, पांसो, छहसो भी कर सकते हैं, और वो देश को बदल सकते हैं, क्योंकि दिल्ली में अगर कोई एक्सपरिमेंट सफल होता है, तो राज्यों में, गाओं में, श्टेट में, तो वो बहुत बड़ा सफल होता है, ऐसा हरवाद देखा गया है, इसको अजमाना चाहिए, इसको आगे बढ़ाना चाहिए, और यहां चूकि सबको पता है, कि वीदा पीपल का नेता सम्विधान ह हैं, और सम्विधान के अकोर्डिंग हम चलते हैं, वो बाते हम कही बार बता चुके हैं, और इस बात को सब जानते भी हैं, कि सम्विधान हमारा नेता कैसे है, और कैसे नहीं है, क्योंकि जैसे बाइबल हिसाईयों का नेता होती है, जैसे गुरान हिसाईयों का नेता होता ह पोइदिश्टा है जैसे आगम जयन लोंगों का निता होता है वैसे हम समढ़ समाज सभती है जो आजा नेता है सबसे ले possible पढ़ा लिखांचा और सबसे दुनिया में जाना मना है वो हमारा सम्दान जिसके आगे दुनिया भी दुनिया उसको नकल करके कॉपी करके अपने यहां लेके जाती है तो वह हमारा नेता है और हमारा एक ही काम है एक उद्धिस है कि हमको जिन्दा रहना है जिद्ध है हमारी जिन्दा रहने की क्योंकि जिन्दा रहेंगे तो हम जीतेंगे और हम आगे बढ़ेंगे तो जुड़े हैं उतने उतने जीते हैं अभी जुड़ोगे तो अभी जीत जाओगे आज अगर अभी नो बज़ के नुटिस मिनटबे आप पूरे भारत में यह कह देते हैं कि हमारा सम समाज जुड़ गया तो नौ बज़ के तीस मिनटबे आपकी सारी atrocities खतम हो जाएंगी सारे आपके जितने भी जुल्म होते हैं वो खतम हो जाएंगे आपका सम्मिधान के जितने अधिकार गए वो बापस हाजाएंगे एक sign करना पड़ेगा बस आपने वो सारे बापस हाजाएंगे जो अब तक नहीं जुड़े है जिनको बाबा साब भी जु जाएंगी नो बज़कर तीस मिनट पे अगर नो बज़कर नुटिस मिनट पे आप जुड़ते हैं तो यह जिद जुड़ने की है इसके अलावा कोई व्यक्ति कोई पड़ा लिखा हो सकता है क्योंकि बहुत ज़्यादा जो विदवान है जिनकी पास भली लिगने हैं वह ब बिजनिस करेंगे तो हमारा कल्याड होगा किसी को लगता है जी कि हम सांसकतिक बदलाब करेंगे तो हमारा कल्याड होगा और बावा साहब में तो सारी काम करें हैं तो बावा साहब को पड़ लोग तो बावा साहब कहते हैं सारे काम करने हैं इसलिए किसी काम को मना नहीं कि दो वीदा पीपल जो समढ संगे वह कहता है कि बहुंत कि जो जो लोग यह गश्व नहीं हो जालो हमारे पास होगी तो हम साहेता करेंगे तो हम आपके साथ हैं नहीं हो रहें अगर तुम्ह tu होगे नहीं आते हो तो जब तक एक्षटे नहीं हो तब तक वह तुम्हारा वए खाता बंध तुम्हारी पैसा नहीं कि नयुकिलाइब हमारा पैसा हमें ही खा रहा है हमारा पैसा हमें ही परिशान कर रहा है हमारे अधिकार उखा रहा है तो पैसा देना बंद तुम्हारे संगत्रों में जा जाना बंद तुम्हारी बास सुनना बंद और इखटे होके आ जाओ तो फूल की मला तयार है हम सब मला देंगे और सब से के लिए नेता की आवश्कता नहीं और सम्विधानिक अधिकार के लिए яж durante का नहीं अगया क्या आवश्कता नहीं और मलें की समविधानिक अधिकार संख्या बल पर मिलते हैं जैसे दो करोड़ जो जो सिक हैं उनकी बात parliament में सुनी जाती है जैसे हरियाने के जट इखटे है जाट इखटे हैं उनके काम होते रहते हैं ठीक वैसे ही आप अगर इखटे हो जाते हैं तो MP ML ए तो काम आपका दरबाजे पर आगे से करेंगे ना भी करेंगे तो अभी पार्लेमेंट में काम करना पड़ेगा क्योंकि बहुजन के आगे संक्यावल के आगे सम्विधान सलूट करता है सम्विधान में दम आ क्षा जिद्धान आपकी रख्शा करता है अधरवाइड कि बाइगा जिद्धा रहने की जिद्ध है जोड़ने की जीतेंगे और कैसे जीतेंगे लोग कहते हैं क्या करें कि नियुक्ष करना आप इस का साइन को लगाते हूँ आप जि edo बार पे घर पे पोश्चन से साइकल पे, स्कूटर पे, टेलीफोन पे, मॉबाइल पे, किताब पे, गाड़ी पे, बस में, मैट्रो में, वी भी लगाते जाओ, इसका फाइदा बहुत है, कि अगर आप कहीं जा रहे हो रहे हैं, आपकी कार के पीछे भी लगा हुआ है, और किसी भाई की मुरसारील पे भी आपकी जो पहचान है, वो वी है, जैसे जैसे हम की पहचान आप करते जाएंगे, वैसे वैसे जीते जाएंगे, दुनिया की कोई ताकत हम वाले आदमियों को हरा नहीं पाई है, मैं वाले तो सारे हारे हैं, मैं वाले सब हारे हैं, मगर हम वाला आज तक कोई नहीं हरा, इस लीडर है और हम जुड़ेंगे तो सब कुछ सारी समझ्याओं का समाधान हमें मिलने वाला है सर हम आपका शुक्रिया आदा करते हैं क्योंकि हर दिन आप इतनी अच्छी बात कर देते हैं कि दिन बर वही उसी के उपर हम सोचते रहते हैं आपने दिल्ली के कारेक्रम के बारे में बताया वहाँ पर कोई नेता नहीं था सारे लोग इखटा इखटा वहाँ पर हो गए थे और सभीधान को नेता मान करी सब लोग हम अपना के मिशन आगे चलाएंगे आपने आमको बुलाया यह आपने दिली के लोगों को बुलाया था है आपके आपके दिट्राय आपने आय इसे दो आए जाशन लोकल मिटिंग थी थी ना तो इस वजे से में नहीं डूटी रहती है हमारी इमर्जंसी डूटी गया और बेंटी आई शाथ में पराठे का जो पुराम था वोह फोटो आ गई सब लोग सब लोग मिल बाट के खाते भी है सब के अलग अलग चीजे मिल जाती है पराठे मिल जाती है अच्छार की खुक दूर दूर तक घूम रहे दी तो लुप लगी से जिसे दिली वाले तो ठकरे होंगे आज को उसमें तावीस आरे स्पोक थे ना दिली के जी जी सर गर पहुंचे होंगे ठक रहे होंगे अगर कोई खोल लेगा तो नो मजी करी खोलेगा अज प्रिकास्टि अच्छार करना पड़ता है अब जूटी कट्ने निया भी लग रहे हैं जूटी जब कट्ने का नम्मर आगा तो देखा जाएगा अधिये और यह प्रदान जीना क्यादा मैं आ रहा हूं आ रहा हूं आ रहा हूं और आ आए निन इंटाइम पर दोगा दे दिया आज आते तो पराटे घाते रहे हैं दोखा दे दिया दोखा दे दिया डॉक्राइव दिल्ली कितनी दूर है तो आपके हो आएथे मैं पानी पतो रिप्लाइट कर रहा हूँ नहीं निंटर वाले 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 दिलिली वाले ती मीटिंग अच्छी थी अगर आणाई जरूरी है अधर रात्यम ने तेन गंडा में दिली में करेंगे वह वह यह करेंगे आइसी मिटिंग करेंगे आदे हो कि दसरे के बाद का हर संडे है उसको मीटिंग लगाएंगे और वैसे तो मीटिंग साप की संडे होता है न हर साल दसेरे के बाद का हर संडे आएंगे उससे हमारे लोग जो दसेरे में नहीं आते ना उनकी एक शब पूरी हो जाएगी वो अपना अपना फेस्टिवर लगाएंगे नहीं वह इसे सर दिल्ली में बड़ी मीटिंग होनी चाहिए इंटर्ड पॉइंट आप दली में बड़ी मिटिंग होगी तो लोग यहां इंटरनेशल लोग भी आ सकते हैं ना दली में नेस्नेश्ल दॉट्य देखेंगे खुदा स्ट्श्रत हो जाएं फिर एक कंभाइन मीटिंग रखेंगे अच्छी ड़ी अब बीच बीच में लोगों की आति रहें कि कोई दिकत नहीं लेकिन राजे पकड़ो इससे बढ़िया कंसर्ट दुनिया में कोई नहीं है जहां भी चर्चा होती है हर बेक्ती यही कहता जो पहली बार सुनता है कि अभी तक ऐसा कंसर्ट तो हमने सुनाई नहीं था सबको बढ़ाई हो बहुत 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 साथ वाद तो नहीं हो तो नहीं हो तो आज आज प्रॉपर मतलब जैसे ज्यादा बैठना या मतलब वह तो वह गले में थोड़ा वह गया तो मैं लेट गया था फिर गोली खाके अजिए आपको वह प्रादू क्या वोलते हैं तो कंप्यूटर पर वह प्रादू को एश्टा आपको प्रादू करें को प्रादू को फ्रादू को कि अनुद्ध यूजवर अने वालें कि आज आग्षा ऑंड़ बारा लोग जॉइन होंगे अगेश्ट्रीश्वर प्रादू का कि वह जाँज़्यूट्ट मौनेवाले कि आज सुधीर सर जो आप बता रहे हो दसरे के बाद संडे वाला तो उसके भी हमें त्यारी करनी पड़ेगी फिर वैसे ही जैसे अब की आम करेंगे जैसे आप दस लोग कर लो बस दस पर काम करना है आपने जादा नहीं जी मैंने वह दिख्षाभूमी के बॉड़ी को यह किया है बोड़ा डारेक्टर को इस साल दिख्षाभूमी का प्रोग्राम नहीं है आफिशली आफ्लाइन वह आवाज इंडे टीवी से डारेक् प्रोग्राम को सुन पाएंगे पर वहां पर इस वक्तु स्टॉल नहीं है आप अच्छा तो मैं सोच रहा था कि वो पोस्टर बना दूँ पर वो उन्होंने बोला कि अभी बुग स्टॉल अलोट नहीं होने वह इस साल तो नहीं हम हमारा बुग स्टॉल लगे लगे कोई ब बना के हम उस पर डालना सुरू करते हैं क्या वो चला जाएगा आप मुझे मराधी में लेके भेज़ा ना जो मराधी में लिखते हो हाथी हिंदी में रहने दो ना को ताकि नैशनल लेवल पर रिले होने हो लाए प्रोग्राम तो हमने कामले जी को हम लोग पोस्टर बना कि भेज़ देंगे वहां पर स्टेज पर रहेंगा कई तो भी समय है जो भी है ना वी थोड़ा सा प्रमोट करना है और खुझ भी लगाना है तो थोड़ा चल जाएगा अच्छा हो जाएगा आज वो रहेंदर पाले एडवोकेट्टी है वह उनने का कि मैं अपने रच्पे न चारतरों भी लिखवाँगा तो रहत समय जाएगा तो भी जाएगा तो मैंने उनको वो लोगो एच्टी में दे दिया मैंने का यह भी चपा लेना आप उसमें है मैं मेरे लैप्टॉप पर कर रहा हूं पता नहीं क्या बात है अच्छा हो नहीं रहा मैं आपको करके फिर इसमें देख तो बुटे बुटे होगे बच्चों की मता दिल्यों हाँ वह लड़का तो अम्रिका गया है अभी एक काति कि हमारे मैडम के पास कैनी बच्चा लगाएगा तो बच्चे कोई पता लागेगा मेरे डैडी क्या कर रहे है पिर तो पोन अपने बच्चों को कुछ भी बताया नहीं है है भो जाधा तर लोग तो ऐसी है नहीं मेरा तो लड़का जॉइन होगा भी अभी गया हो एक देड़ में नहीं हो गया लेकिन ज्यादातर लोग बछों के नहों करते हैं हमारे लोग थोड़ा सभी बड़कुल होजा पर फिर वो करते हम ने जो तकलिप साहिं की है वह मैं नहीं चाहते हैं कि हमारे बच्चे वैकि अईसा उल्टा है उसको थेना चाहिए ठाकि उसको समझ में आ जाये कि मूझमें क्या ऊजी है उसका खुद का उसको त्यार करेगा क्योंकि अगर हम लोग बच्चों को तयार ने करते तो अगली जनेरेशन का बहुत प्राब्लेम है जनेरेशन को भी है अब हम जो नए बच्चे आ रहे हैं यह सोच लिया है कि हमें फरीमें मिल रहा है सब कुछ रहा है आज हमारी नैशनल लेवल की कॉंफरेंस थी और मिनिस्टर गॉर्मेंट और को आपूरा अरेशस का कंप्रिट हो गया पुरा टर्गेट पुरा उनका गाना उनका सांस्कूलती कारेक्ञम सब बिल्कुल टोटल गॉर्मेंट का प्रोग्रम ही बन गया हो वो तो सरकार अपना करेंगे उस बात की चंदा मत पर वो करेंगे वो तो करेंगे हमने क्या करना यह है जो अपको अच्छा लगे ना उसमें से लोट तरके और डाउन कर लिए ठीक है ठीक हो जाने का अभी मैं पता दूंगा आपको कैसे होता है किसको को बैसा करेंगे बगी को यहां कावी पता करेंगा और यहां रहेगा कुछ इंट्राइस दॉह से कोहिं भी आया हो प्रियंबल के लिए कर देते हैं आदमें हमारे पूरे हो गए है जी नमों बुदा है जैवीन सब्सक्राइब को पंतरी नहीं बोलना है आज ना मुरदवासिक बच्ची इंग्लिश में प्रियंबल बोलने के लिए कह रही है तो वह आ गई है अगर आपको आपकी द्यामर्टी हो तो बच्ची को बनवाएं प्रवादो प्रतिवावंश करके जो जुड़ी वियां भूमी भूमी वेटा आवाज आ रही है हाँ प्रियंबल इंग्लिश में बोलोगे हिंदी में इंग्लिश में ठीक है अपना इंट्रो दें दीजे क्या करती हो कौन सी क्लास में पढ़ते हो फिर इसके बाद प्रियंबल स्टार्ट कर देना वीडियो आन कर सब्सक्राइब पिटा येश आपल बिद्ध रिटा इंट्रोचन दिवापना एपना बॉटिवण एट्य विडिवन वाइन अप्रमाद्स इंट श्रूल इंट नंस्थी प्रम कल्स 7 चूध इंड बिंग्ट श्थी यूंड उपील अपिंड्या वीड़ पीपल आ पीपल इंडिया having solemnly resolved to constitute into a suboging socialist and secular democratic republic and to secure all its citizens, justice, social, economic and political, liberty of thoughts, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity and to promote all of them fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity of integrity of the nation. In our constituent assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give ourselves this constitution. Thank you. Thank you, bata. Sadhuwad, aapko. Patke saab, Yes, yes, bholiye? Ji, ji, kariye, kariye. Angering kariye, itinne zone, aapne joh videsh seo ate, bel sahab ya dalwan sahab ya koji bhi, bich vich maa milky kariye. Sabhi satiya ko with the people ke is, और उनको मेरी आज शूप कामना है। मैं यहाँ पर शुरू करने से पहले इंडिननाशनल लेवल पर पहल साहब अगर जॉइन हो चुके हैं, तो मैं इन से विंति करता हूँ कि क्या आप जॉइन होए बहल साहब। महाराज से लोग जॉइन हो चुके हैं, उनका परिचय शुरू कर देता हूँ, अभी सोन्टक्के साथ जॉइन हुए हैं, सोन्टक्के साथ आप आवाज सुन रहे हैं मेरी, सोन्टक्के जी, चन्न सोन्टक्के साथ, जी अले अन्मूट गहिजे और अपना परिचय अन्मूट फजिजे अन्मूट लि अजाई शी अनप॥ कि अज़ेविम नमों भुद्धा है सर अमोल नाराइंद्राव इंगोले मेरा नाम अमोल नाराइंद्राव इंगोले मैं देपुटी रजिस्टार आपिस में काम करता हूँ और मानिया कटके साहब ने मुझे जॉइन्ट कि आए आपको कैसा लगा इस प्रोग्राम के बारे में घह αज हैं को मता बाध है एक आप क्या करना चाहते हैं इसके बारे में हम तो आपके साथी काम करना चाहते हैं आपके मार्स दर्शन में हमारी बहुत बड़ी टीम है सुधी राज सिंग सरह करमीट सरह है और याज करिब करिब सब्सक्राइब से ज्यादा लोग सारे यहां से नैशनल इंटेनाशनल लेवल पर जूड रहे हैं अभी तो हम सिक्सिफाइब तक गए अब आख चनुनला राम में सोंटक के साथ चन्लू सोंटक के साथ आप आप हावाज सुन रहे हैं मेरी है हमारे बीच में डॉक्टर स्टीडी नायक सरई डॉक्टर नायक सर अग्ट नायक सर अग्टराइब याज़ेंद्र गाड़से जी चो की उप्रेटेंडेंड डेसेंट्र लेकसाइज एन कस्टम्स में नाशीक में राज़ेंद्र गड़से साब क्या मेरी आऊज सुन रहे हैं यह आख आभ ती ऊचिए रहा कहाँ दो तीधि के दो तेन आदमी नाम है मैं दे अफो आपको में थांग राम जी भाई यसाए मीरी आवास спасибо तो और कि अपना एं tender अन्य गरम आपने माइक को करें माइक कोम करें कि अब है अब कर अब कि मैं लोकड़ा आए प्रीज अबम करिक्शन होई अधिक बोली बोली आप कहा से बोल रहे क्या करते हैं आपके सामने पूरा देश के लोग बैठे हैं बात करिए सारे लोग जोड़ने और जोडने की बात कर रहे हैं आप तक क्या विच्छार इस वारे में प्रशी सब्सक्राइब शुर्णा चाहता हो जाया कि अधिक यह नंबर अधिक सानवर नंबर भॉल दें आप इनको लिखना नहीं आरा रहा चैक बाक्समें नंबर बोली आप अपने नंबर दोस्ता नइन लेक पार रहे 9, 9, 1 3, 0, 1 7, 4 5, 4 5, प्राम जी ब्राइब यह साथी जिनका माई के अन्मूट है पलीज जो घर्म बच्चे भी है अभी काफी दिन होगे आप लोगों को जुड़ते जुड़ते अब थोड़ा सा डीसी बिलंग में हमें आ जाना चाहिए क्योंकि बच्चे भी होते माई के में मूट रह जाता है अपना माई के मूट रखे और मैं जो अंचे बोलना हो जब आपना माई के अन्मूट लेकिंगे बाकी सारे साथी डिस्ट्रब होते ही से जैबीम नमो बुदाय आल दा रिस्पेक्टिव में वी दा पीपल की इतने भी हमारे सदेश से सत्यवान कंगता से बहुत पुराने पुराने होगे सत्यवान जी आप ठीक है ना अब आप जैसे जूड़ेंगे जैसे इंट्रोटेक्शन देंगी आप करना गलती हो गया थो अभी तो आने को है डोक्टर सीडी नायक सार जॉइन हुए है चंद्रवानु प्रकाश्चर पोक्रा से चंद्रवानु प्रकाश्चर अन्म्यूट किजे और अपना परिचे दिजे प्लीज जैवीम सार चाओधरी साथ बीडी चाओधरी जी आए मैं चंद्रवानु प्रकाश बोलाँ सार पोक्रा से सबको मेरा जैवीम नमो गुद्धा सार जैश्चर अब अच्छा लगा सार का आज की मिचिंटा दिली में क्या हुआ सार उत्राइखांट से बोलाँ मैं अगर इंटर्नेशनल में कोई सजन आएंगे तो वो उनका पैच्छ ले लेंगे आएश्च जैवीम नमो गुद्धा थैंक्यू सार कुछ दिनों से बहुत बीजी चल रहे थे माप किजेगा दिली की मीटेंग के वारे में जो पूछ रहे हैं वो बबली बेंग जी आ गई है वह दो मैंट मैंट में प्रदेश से हूं जी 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 मैं इस मेरे उची रखती हूं इसलिए मैं एक महीन ने सज़र रही हूं क्यासा लग रहा है अच्छा लग रहा है मुझे ग्रॉप में हूं मैं इसमें जी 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 सुन लेंगे अफशन के बारे मता तो सारे साहती सुन लेंगे अट इसमें इसमें जालवन साब भी जुड़ चुके विदेश से, तो सारे साथेों बता दो आज बदाई हो आप दिल्ली वालों को, और आप अमारी जोने बदाई सभी को, आज मंतरी जी के राजिंदर पाल गतम जी के रनिवास अस्थान पर एक दिवसे समीती में बहुत ही अच्छा प इसार सबके सुन्ने को मिले और अजिंदरपाल गतम जी ने भी स्पीच दी जो कि बहुत ही अच्छी थी सुदिर जी ने भी दी और अलग लग सभी ने जी जी आयो थे, चार-पांच बंते जी भी थे उनों ने भी स्पीच दी और सभी अपने घर से हर एक आदमी स्त्री प सभी ने इतना अच्छा अच्छी प्रकार से वित्रित किये कि मज़ा आ गया अचार के प्रोशे खाई हमने, कई बीच में पूडियां भी थी और कड़ी की सबजी भी थी, आलू और मटर और पनीर की सबजी भी कई लोग लेकर आये थे, सभी ने खाया और इतना आनन्द आ कि मैं बता नी सकती हूं, इतना स्वाधिष्ट खाना था, सभी ने खाया और खाने के बावजूद भी, हम पांचे लेडिस में सर्फ किया हूं, इतना बच गया, लोग अपने दुबारा दो दो बारी खाके भी, अपने घर में कही लोग वापस लेका कि हमने खराब नी होन था, इतना खाना था, इतना स्वाधिष्ट खाना था, कि मैं बता नी सकती, इतना स्वाधिष्ट खाना बना हुआ था, सभी वी दे पिपल गूब को आज की समीती इतनी अच्छी हूं, इसके लिए बना हूं, और इसके, एक मिनिट, एक मिनिट सुनिये जा, और इसके जो कि फ्योर दूद में बनी हुई थी, उसका कोई जवाब ही नहीं, मैं आपको बताती हूँ, इतना अच्छा प्रोग्राम रहा आथ का. यारा समाग यारा बजे शुरू हुआ था, तो पाफ़े-पाथ वजे खतम हुआ है, और सभी ने बर्चर कर हिसा लिया, और सभी का इंट्रोड़क्शन हुआ, बिना इंट्रोड़क्शन के किसी को भी हमने जाने नहीं दिया. इस चीज के हम गवा है बिलकुल हंडर्ड परसेंट सही है किसी को भी हमने बिना इंट्रोड़क्शन के जाने नहीं दिया और खाना बिना खाना खाए किसी को जाने नहीं दिया हमने मांसे मंतरी जी के निवास से मैं सत्यावान एक मिन्ट के लिए बोलना चाहता हूँ यदि आप मुझे पर्मिशन देतो तो बहुत अच्छा प्रोग्राम था बहुत अच्छा तुनी राम जी की एक लास्ट में तुनी राम जी का लास्ट में था उन्होंने बाबा साइब का गाना सुना कि इतना सभी को मन प्रसंद कर दिया कि मैं बता नहीं सकती उन्होंने इतना अच्छा गाना गाया बाबा स कि अग्ले रेंक्स ने रें में जो सब्याओं वे इस में अपना गेट टुगधर का प्रोग्राम बनाएंगे वह फिर बताएं टाएंगी आपको हर फिर इन बनाएंगे हम सभी लोग ऐसे चुगदर करते रहेंगे आगे से हम सारे जाने की बात नहीं अपने घर से आप सभी प्रोग्राम बना के आए और संदे का प्रोग्राम बनाएंगे तो सारे के बहुत सा जो संदे होता है सब्सक्राइब कर रहा हूं सभी को ओनली वन मिंट मुझे दे मेरे पास कोई बंदा खड़ा है वो कह रहा है ब्रामन से बड़ा इस दुनिया में कोई नहीं है मैंने उसका पोस्ट माडम तो किया पर लेकिन मेरे पास कैची थोड़ी ही अच्छी नहीं है तो किर्पया मुझे थोड़ा बताए ब्रामन से बड़ा कोन है मैंने कहा ब्रामन से बड़ा सिक्षित आदमी है और उससे बड़ा कोई नहीं है शिक्षित से बड़ा तो कह रहा जिवन में बगवान बुद और मरन में बगवान बुद उससे बड़ा कोई नहीं है फिर भी नहीं एक हर। और हम में किसी मंदर के साथ ही खड़े है एक तो मुझे एक बार थोड़ा बताएं सर प्लीज की इससे बड़ा कौन है है कर्म बड़ा होते है। चोटे बड़ा कोई नहीं होता है। जोटे धितियु हुँ, मैं रधवाज से हूं प्रधानाग्द यपिका हूं संबल में और इस संब्सक्राइड के जुड़ी हुं। अबी अमारे बीच आसाराम जी हैं अपना परिचे दीजे अशाराम जी आसाराम भापु अशाराम हों आपू तो अंदर है में बाहर हूँ घुकहिए घुति तंट प MARK CC अथीज को और हम सोटोstem के लिए जूरु सीज आपना यह शवीड़ीशे. no right can you hear me yes i am asa ram executive director from airports authority of india and i stay in dwarka daily प्रव्राइब वीजु ईंवाब है वे प्रवती है टूर प्रवेट निस अारे संवा जबनादी निर्ट टूरे धिल डॉरास्टी अवेटी टूर्वाग फिल्ट इस वे ज्त्व निलिए ट्रव टीड चुश्ट डू टूरे जएक उलिएम पूंए यह ऑ्काय से ट्रव जो और पीपल दो नाट इंडॉस दिस कांड थे इस पिर एडरी तो उपिपल डॉन टॉर्ट इंडॉस दिस कांड फ्रिटमेंट वीज़ी कॉर्ड टॉर्ट पीपल दॉर्ट जो थे जो रहा हैं अधिन गुद्धार नहीं हो अधिन जो रहा हूं लेकन एक मैं अभी देडि तोड़ा कैस्थब जो जुदी सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब तनेवाद सर, राजकुमार बडोले जी हमारे पीछ में बंडारा से, राजकुमार बडोले जी अपना परिच्छे दीजिए, तुम्हा लोई चाहिए, बडोले जी अन्मूट कीजिए, हाजी कर दिया है, लेभीम नमुद्यास अभी को, जबन नमुद्या, मुझे नमुद्य मैं रिटाइर चीप मैनेजर हूँ बयांक से, और काफी पहले से मैं हमाजी कारियर से जुड़ा हूँ, हम से बीए सबीज बड़ा, अभी दो तीन महीने से मैं वीधी पीपल से जुड़ा हूँ, यह वीधी पीपल मुझे बहुत अच्छा लगा, हालो, बयांक आप इंडि तो काफी दिन से मैं जुड़ा हूं वुईदी पिपल से और बहुत अच्छा लग रहा है ये जुड़ने से क्योंकि हम जिस से जुड़े थे BSP मंसेठ से तो ये तुक्ड़े तुकड़े में बाढ़ गया था और हम निरास हो गये थे क्या किया जाए और इसी भी ये मिला साम को फ्लैटपार्ण तो ये बहुत अच्छा है हमें बहुत खुशी हुँ रहे हैं कि इसमें लोग जुड़ते जा रहे हैं और हम भी जूड़ने की कोशिज कर रहे हैं मेरे खुद के भी फ्रेंट लिश्ट पे दो धाई हजार किजिए मेरे महुम धालिव येज ये उ क्भी भी जुसरोब के ऐब लिश्ट वभारेक्टी एपने बारेसरे सहब है जो कि उपरीडेंडेंड highly नासित में हैं मैं उन्हसे गजारिश्ब करता माइक फोल दीजिये, खड़ से दाव, आपकी आवाज नहीं आ रही, अन्वीट कीजिये, भुल जावनने तुम, एक होस्ट से रिक्वेस्ट है, कि ये जो पीछे जो डिस्ट्रिबंस और पीएस को कंट्रोल करें, प्लीज, चार महने होगे, डिस्ट्रिबंस नी काब वारी, कट के सब्सक्राइब करें, कर दो कि आपने मुझे इस गुप के बारें बताया, अच्छा लग रहा है, अपने पुराने दोस्ती में लते हुए, लेकिन मैं ये, मैं यहाँ पे ना सिकने, as you know, मैं सुप्रेटेटिनेट हू, आँ सेंट्रल जीएस्टी में, और अच्छा काम कर रहा हूं इडिपारिमेंट में, मैं आप लोगों से, कट के सर, कट के सर, मैं आपका बहुत आवारी हूँ, कि आपने मुझे इस ग्रुप के बारें बताया, और मैं इसमें जॉइन हुआ हूँ. बहुत ही धन्यवाद, यह वीजए पीपल का ग्रुप है, यहां पर कोई लीडर नहीं है, सभी हम लोग के सेवा में, इक्वैलिटी पर एक्वल ब्लाटफॉर्म वर है, भारत के सविधान का आर्टिकल 14 हमें लागू है, इक्वैलिटी बिफोर लाओ. क्या, कटके साथ, लेकिन मैं इसके बारे के पुछना चाहता हूँ, यह ग्रुप कब से शुरू हुआ है, और इसके टार्गेट क्या, इसका एम क्या है, कि मैं इसमें जॉइन वा हूँ, I have been united to this group, but what is the aim of this group? मैं इसके लिए सुधी राज सिंग सर को बता हूँगा, सुधी राज सिंग सर ये खड़से साथ का आंसर दीजे, प्लीज साथ, जी, राज खड़के साथ, हमारा जो उद्देश है, वो है सुख पराप करना, सुख पराप करना, happiness, सुख, क्योंकि हम दुख्य है, और हम है, वो हर छेतर में है, तो हमें समिधार में बताया गया है, कि अगर आप सुखी होना चायते हैं, तो देश के जो संसादन है, देश के जो रिसोर्स हैं, और यो हमारे जो अधिकार है, वो सारे हमको सुख उपना सकते हैं, वो हमारे जीवन को उपना सकते हैं, तो उन सारे को क्लारिफिक्षिशन चाओंगा यह पौलिटिकल फ्रेंट यह इसके नाम आप सोच सकते हैं चाहे छाहे वह अलग तरह का पूरंट है है वो सारे फ्रेंटेंस के लोग हमारा निविधन है उन से हमारा जो जले गए क्या आप अलगवे हैं तो आप सारे फ्रेंट्स ход करीए और तब साथ आईए जैसे हम जितने भी पॉलिटिकल फ्रेंड्स हैं जो लगबग हजारोगी संक्या में उसको कहते हैं कि अपना विखटे होगे एक साथ आई तो जो रिलीजिस फ्रेंट के लोग हैं जो बावा साथ ने पैदा किये हैं उनको भी कहते हैं कि आप इखटे होके आईए तरसल हम वीदा पीपल हैं हम को फ्रंट नहीं हम संग है जो संग हारत गडराजे संग आवा साथ ने कहा था और जो बुद्ध का संग है और जो हमारा नेच्शुर संग है कि बुद्ध से पहले करता हैं तो हम उसी को दुबारा से रभाइब करने हैं और उसी कंसेप्ट पर हम दुबारा से लिए हूए है और यहां पर हर दीन लग जुडे रही है आपको दिन बदिन मज़ा आजाएगा यह ऐसा एक संग है कि जो बावा साब और गुद्दे की विचार पर जोदिवाफुले की विचार उपर चलता है और सबी लोग इकटा होना चाहते हम जुड़ेंगे तो जीतेंगे यह उसका एक स्लोगन है मैं चन्नु राम सोंटके साब से बिलंती करता हूं चन्नु सोंटके साब क्या मेरी बात सुन रहे है रुपए अपना परीचे दीजी लगपत सिंग सर राजेश कुमार जी साब दो नाम काफी देर सेंडरेज है प्लीज उन को ले लिजी पले जी भारती साब का और इनका हो गया सर प्रमीर सार जिडी भारती जी मैं आमने बात की है और सत्यवान जी ने भी बात की है ठीक है ओके राजेश कुमार जी हमारे बीच में है जी इस नो बुद्ददा है जी सर्मार राजेश कुमार वरांसी से और मेरी यार फार्मा है फार्माइशिकल्स कंप्णी मेरी है यह बी आर फर्म मैंने बाबा साब के नाम से इसको फर्म का नाम रखा है मेरी फर्म है बी आर फर्मा डिस्टिबूटर बी आर लेबर्टरी एंड बी आर लाइप साइंस अब तक पुरे एसी लोबी में यह फार्मासिटिकल की मैनिफेक्ट्रिंग और मार्केटिंग में ही करता हूं और यूभी में जिसपे मेरे पर एक कितार भी लिखी गई है एक बुक्स लिखी गई है उसके रावा मैं डिक्की का पनारस का पाडिनेटर हूं पता है पता है डिक्की के बारे हैं जी मैं उसका पनारस का पाडिनेटर हूं और मेरा मेरा वर्क में ये फार्मासिटिकल का ही है उसके रावा मैंने एक बार एलाउंस्मेंट भी किया है कि अगर यूपी में कोई भी मेडिकल कैंप लगता है उसकी सारी मेडिसिन में मुफ में अविलिविल्टी कराओंगा नहर साब है इसकी लग गई है कि मैं कितना वीजिर हूं बट एक बार मिटिंग में अटेंड करता हूं चैया में चंदीगड में रहूं चैया में बद्धी में रहूं चैया कहीं रहूं करता हूं चाहिए मैं बस में सफर करूं कुछ बोलता नहीं हूं फिर भी मैं टेंड करता रहता हूं कि अपना नंबर चाहिए मैंने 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 इसको कर दिया है थीक है सुर अपना मुपर चेट बोस्क्राइब रहता हूं यस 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 इस इस माविर शिंग नहर साब पूल रहा हूं यस इस इस माविर शिंग नहर गुर्गाओं से बोल रहा हूं यह अपनी फार्मा कंपनी है गुर्गाओं के अंदर ही और मैं रेलवे से रिटाइड हूं बेटा समाल रहा है और मैं काफी दिनों जुड रहा हूं आज नहीं मैं तो कमसे टाइटीन महने हो गई जो पर मैं बस सुनता रहता हूं सभी आप जैसे मानों-बाहों की विचार सब्सक्राइब करेंगे कभी भी करता रहता हूं उसके लाबा मैं सब्सक्राइब करता रहता हूं मैं चोड़ दिया है हमारे भी गोविंद्राम साब प्लीज इंटिडूस योज़े लुट कीजिए जैवी मैं नमोग उधाय जैवी हूं तो बिंद्राम रेटायर्ट जेनल मैनेजर एयरफोट अथर्टी ऑप इंटिया मैं गुरगाउं में सेटल्ड हूं 2011 में रेटायर हुआ था पिछले दो हफ्ते से इस ग्रुप से जुड़ा हूं रोजाना डेली में इसको अटेंड करता हूं और बहुत अच्छा लगता है बहुत लोगों से जानकारी मिनती है और यह भी पता लगता है कि हमारा समाज कितना बड़ा है समाज में विद्वान लोग है यह चुड़ने के बाद ही पता लगता है हमारे बीच राजेश कटके साहब है जो कि महारास का एक बड़ा 45 करोड का बोजेक बनने जा रहा है उसमें वह बोड़ाप डारेक्टर में राजेश कटके जी अपना परिच्छे दीजिए और आप क्या करते हो एक ही है राजेश कटके जी अनूट किजिए राजेश जी मेरा नाम राजेश टुकराम कटके मैं रहता हूं और हमारा जो है ना ओनियन पॉडर के ऊपर एक प्रोजेक्ट बनने जा रहा है चल रहा है और फिलाल में अभी एक पर डे सिम्ला टर्बू इसका फशल लेता हूं जबाजेश कटके जी ठीट फैंक्टर दश्रत हीनुए हिनुए हिनुओि हिनुनिया साब प्रकाश शिंग्जी तुसाम हमारे बीच में है, क्या हमारी बात सुन रहे हैं, तुसाम साथ, अन्मूट कीजिए और अपना परिचे दीजिए अचा ओंप्रकाश शर जी प्लीज को ऑम प्रकाश जी तुसाम जी आगे हैं, आप साथ, क्या हूं डिखिए हम मंध्री जी के वेहाज़ब से नहीं गए, हम वीद्यख पीफट के के विःव से गए समाज की नाते गए हैं ऐसा किसी को संसय है तो गलत है रॉइप विव्याक्ति हम समाज की नाते मुटी जी को पास गए है और नहीं गए है यहां तक कि किसी मा के पेट में बच्चा भी है तो आप किसी को यह कैसे कह सकते हो कि वह आपका वीदर पीपल है या नहीं है और इसके वारे में जब कंसेप्ट उसमें बात करेंगे क्यों खामें का अभी करना आप कि इसलिए मैंने बोलना पूरा मुझे वागे साथावाद जय वीं सबकुर लड़ेंगे जीतेंगे जीटेंगे जीद के इतालके बड़ो प्राश्ट्रा जालना ड्रिस्टिक से हूँ मैं अलो मेरी एक ट्रस्ट है लॉड़ बुद्धा चैरिटेबल ट्रस्ट है जिसके अंदर मैं सोशल मुमेट चलाता हूँ अब फिलाल मैं भारतिय सविधान जम जागुरतिया भियान चला रहा हूँ अब उनके माध्यम से मुझे ये मिटिंग का आईडि मिला है उन्हाँने आज मुझे नया जॉयनिंग हुआ हूँ मैं आपकी मिटिंग में तो प्रकाश सिंग जी ने काफी अच्छा बुला है अप सबी लोगों के बारे में प्रोग्राम के बारे में तो मेरे आप शुरुआत है आप पहले ही मिटिंग में मैं आपके साथ हूँ तो शायद आगे चल के मैं समझ पहूंगा आपको और आपके प्रोग्राम की किस तरह अभी बने रही है अभी अभी नौ बजे ये प्रोग्राम का जो कंसेट है वी दे पीपल का वो आपको बता दिया जाएगा और आप दीरे दीरे सब कुछ सुन सकते हो समझ सकते हो और वी चंद्रमुनी साहब और दूसरा हैंडरे से मंजु सिंग मंजु सिंग जी जैसे कि सर मुझे हैंडरे जभी करना हो पड़ा कि जैसे भाई अभी कह रहे थे कि मंत्री जी के उससे नहीं गए वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं लेकिन मंत्री जी जैसे कितने सारे हैं और कितने हमें अपने घर में आने की अनुमति देते हैं पहले ये भी तो विच्चार करें ना राजिंदरपाल जी समाज के लिए कुछ कर रहे हैं और ये बहुत बड़ी बात है कि वो इतने उचे पदपर होते हुए अपने समण समाज को इखटा करने की एकजुट करने की बात कर रहे हैं तो हमें उनको समर्थन देना चाहिए और उनकी बात को उनके सुझावों को मा पर रहे हैं तो हम सभी एक जुट अपने समाज को करने के लिए जो जिद आपने ठान करके बाठे कि हमको अपना समाज जोड़ना है हम जुड़ेंगे तभी जीतेंगे तो भाई जो आए उसका वेलकम करना चाहिए हमें और अपने हिर्दे को इतना बड़ा विश्चाल करना चाहिए कि जो भी आए उसमें समाज आए और हमें जो हमारे समाज के लिए और हमारे लिए अपने घर के दरवाजे बिलकुल खोल दे उससे बड़ा हिर्दे तो किसी क हो ही नहीं सकता तो ये देखी आज हमारा कितना मान सम्मान वहां हुआ और मंतरी जी पूरे दिन हमारे साथ बैठे रहे हम सब का होसला आफ जाई करते रहे और किसको इतना टाइम हाज की भाग दोड़ वाली जिन्दिकी से भाई आपके घर में अगर कोई प्रोग्राम हो तो आप भी समय नहीं दे पाएंगे और वो समाज को इतना समय दे रहे हैं जब हम वहां दस बज़े का टाइम मतलब दस बज़े था हम दस बज़े जब वहां पहुँचे तो मंतरी जी हम से पहले वहां की व्यवस्ता ठीक कर रहे थे महां की व्यवस्ता को खुद देख रहे थे और तब से और जब तक मीटिंग हो गई सब लोग उठकर के आ आ भी गए लेकिन मंतरी जी फिर भी मही पड़ थे लास्ट आजमी को भी उन्होंने विदा किया है तो उनकी उसको के आप यह कैसे कह सकते हैं क्यों आप कैसे कैसे की अधर नहीं या यह बदाय के पात्रे लेकिन बार-बार मंतरी जी की बात नाला के समाजे लिदा परिवाइश्य अगर आप अपने खरकर दर्वाजे हमारे सब के लिए खोलते तो नाम भी बार बार लेते में अपना अलगा नहीं बहुत अच्छा क्या रहे आगा यह रहे रहे हैं जब आप पर प्राइब आप नहीं बहुत अगया लिए अधि जिया तो दिया तो अधिक वाद नहीं है तो फटम हो जाए आपको बताना चाहता हुए बाबा साब ने कहा है कि ग्लोरी टो दोज वो अरेड़ी टू सैक्रिफाइज इवन देर लाइफ पॉर देख आप सोसाइटी वो धन्य है जो कि अपना तन मन धन और अपनी जान तक पुर्वान करने के लिए समाज के लिए गुर्वान करने के लिए तैयार रहता है ऐसे लोग है और बुद्ध का एक वचन है बुद्ध कहते क्या करना चाहि और व लो जाया इंपॉर्टन है हम लोग 애गे यह जो संग है यह आगे चलेगा हम लोग एक दूसरे के साथ जूड़ेंगे हमारे बीच का जो मन मुटा है खतम हो जाएगा और हम आगे चलते रहेंगे धनिवाद सब्सक्राइब प्रकाश शिंग सब्सक्राइब यूपी मरदवाद और मैं लगातार जब से वीधा पुब रिस्टार्ट हुआ है मैं इसका हिस्सा हूं और जो भी मैं आरे हैं को चाहता हूं। जैभीम नवबुद्दा। मैं इस आखी मैं रूछ टी। प्लूडी में कारे रहत हूं गुलाव सिंग जी की वज़े से जो है मैं वी दा पीपल से जुड़ा और मुझे बहुत रहता है और वी का वी का मीनिंग हो जाता है हम हम सारे समण समाँच के लोग तो जब हम हम आ जाता है तो हम बहुत बड़ी शक्ति हैं और बहुत बड़ी मतल्ब संख्याबल में हम हैं और जैसे ही हम हमें यह सम corrosion जाएगा हम जुड़ेंगे जूड़ेंगे लोगोगों को तो तो सारी चीजे सारे रिजर्ट हमारे अनुसार आने सुरू हो जाएंगे अपने आप तो ये बिलकुल सच है हमें जोड़ना है जोड़ना है और मेरा प्रियास ये है कि मैं जादा से जादा लोगों को जोड़ू और खुद भी जो भी मुझे मतलब जो भी मेरे से बने का जैस कि वेरिमार्ण हमारे वी प्रिति बनसोर मैम है मैं उनसे गुजारिश करता हो कि पर अपना परीचह देजिक वोगों को अन्मुट कीजिए परती बनसोर मैं सिंग तुसाम सर आपकी अधूरी रहे ती कोई अपना परिचे दीजिए प्रकाश सिंग तुसाम सर कर रहे हैं सब लोगों को जोड रहे हैं अपने से जितने हमारे पास की जिले माराश्टर के मुख्षे जिलों से मैं लोगों को इंट्रिजूस करना चाह रहा था वह अभी चंद्रमुनी जी जो चालना से आए हैं वह सबसे बेतरी लोग हैं उनके पास हैं वो काम कर रहें अच्छी तरह से और आप कहा से हो मैं परली बैजनाथ तो सर मैं यहां पर नगर परिश्ट में रेकॉर्ड में रेकॉर्ड वागा है हमारे आपको किस ने इंट्रोडूस किया यहां पर शुदिर रासिंग जी नहीं इंट्रोडूस किया वैसे परिश्ट ने जेविमनों विदाएं हमारे बीच विज वीर सिंग अनंद साव है विज अनंद साव अपना मैक खो लिए और अपना परिच्छे दीजे हलो सर येस येस प्लीज जैभी उन सार नमा बुद्दा मैं वेर सिंग आनंद साइवाबाद गाजाबाद से हो जी हाई येस बासर ये इमरा परिचे है ये सोलुशन है हमारे बीच में ये सोलुशन कौने प्लीज अपना अन्मूट कीजिए अपना परिचे दीजिए अ कि अलो कि मुझे सुनने हैं आप विशाल गौतम सर विशाल गौतम जी सर आज मुरादवास से पहली वार प्रतिवाजी जुड़िये प्रतिवाजी आप सुन पा रहे हैं गाज यावास से निर्देश भारती हैं निर्देश भारती हैं निर्देश भारती मुझे ये संग अच्छा लगा कि इतने बड़े छेत्र पूरे देश में हम लोग कहीं न कहीं जुड़े हुए हैं और जो हमारे महापुरिस्ते उन्होंने बलिदान किया अब हम लोगों की इस्तिती को एक अच्छी पोजीशन दी तो आगे भी मैं ये चाहूंगी हम लोग ही मिलकर के अपने समाज के लिए कुछ अच्छा करते रहें ताकि कहीं जो अभी गाव में बहुत तो दवे कुछले कुछड़े बचे हुए हैं उनमें सिक्षा का प्रसार हो सके और बो लोग भी आगे भड़ सके कि अधिन कुछेगर साब अपना हैंड्रेस किया है नितिन कुछेगर साब अनूट किजिए हैं नमास्ते जैवीम नमगुद्दाइश से हूं मैं हरप सर्पूने से हूं मुझे सोंटेक के साब ने इंट्रूस किया है एक्चुली मेरी यह दूसरी मीटिंग रहेगी पहले मीटिंग लास्स्राइट अवाद जॉइन इस ये शाओव दो कार्डियो रेस्परितर शिस्टम के लिए यह कंग यह Thank you, sir. Thank you. Thank you so much, sir. Yes. Vinod Kumar ji. Vinod Kumar. Javir Singh ji. Javir Singh ji, apna mike poli yi. Javim sabi saati yolla. Javim no, dai. Thank you, sir. Thank you. Ajay Jelan, sir. Cut ke, sir. Ajay Jelan, sir. Cut ke, sir. Yes. Puli. Javim, sir. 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 जो यूएस से है अज ना इंटरनेशनल यह है अपने अब उसे के उपर आ रहा हूं सर्थ ठीक है ओके आज इंटरनेशनल डे है और आज हमारे पीछ कैनेडा से अमेरिका से यूएस से यूके से और गल्प से लोग जुड़े हैं मैं अजय जलवान सर से विनंति करता हूं कि क आप चलाएंगे आप दो-चार लोगों को परिच्छे करा दूमें जलान सर अजय जलवान सर लग रहा है वो लेफ्ट कर गए है उनको कोई पेशन्ट आ गया होगा तो आप अभी नहीं है पांच्छे लोग है नहीं न्यू लोग है उनको में इंट्रूडूस करा देता हू सब्सक्राइब करेंगे यह हमारे बीच में अनिता गवी मैं है अनिता गवई जी अपना माइक अन्मिट कीजिए अपना परिचे दीजिए और शंचिप में बात कीजिए अनिता गवी मैं अनिता गवी मैं हम हमारे बीच शुवांगी मालकेड मैं है तो की यह अतमाल से मैं उनसे विनंति करता हूं कि अपना परिचे दे और अब आप क्या करते हो और आप को यह कैसा लगा बीदे पीपल इसके बारे में अपनी शंचिप में बात रखे शुवांगी ताही अलो सर मेरा नाम शुवांगी मालकेड मैं यवत माल से बात कर रही हूं और फर्स टाइम मीटिंग में जॉइन हुई हूं इसलिए आप सभी का धन्यवाद आप सभी के मारग दर्शन पर हम चलेंगे जैभीम क्या करते हैं बता हूं मैं फिलाल तो सर हम डियाएसी से ट्रेनिंग लिए है चालीस महिला है चालीस लोगों की डियाएसी ने बैंकों में लोन केस भेजिये से में जीपी की तो उसी पर अभी हमारा काम चलुए वो लोन केस थोड़ी वो सैंक्शन हो गई है लेकिन मिलने की है थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है नहीं तो हमारा हमारा 40 महिलाओं का गॡूप है और वो अगर्बत्ती मैनिफेक्टरिंग करना चाहती है जैसे कि हर्शasmण क्या है कि अवत्माड में अगर्बत्ती का कलस्टर चालू होने वाला है तो इसी पर हमारा काम चालू है चालीस महिलों का संगटन है तो हमारा काम चालो है सर अगरवत्ती मैनुफेक्ट्चुरिंग के संधर्व में थैंक यू थैंक यू शुवांगी मैम के बारे पता दें तो करीब सव महिलाओ का संगतन संगतन है उसका पहला भाग जो है बस बेस में चालीस महिलाओ का एक संगटन गर्वत्ति का क्लस्टर होने जारा है जो कि इंडिविजियल लेवन पर करीब देड़ लाग का इंडिविजियल उनका एक यूनिट होगा और एक ही जगे पर चालीस यूनिट शुरू हो जाएंगे हम उनको सुबच्चा देते हैं और शुबांगी मैं हम आप जूड़े रही है और सभी महिलाओ को इस वीड़ पीपल से चोड़ी है थैंक यू सर आटके सार मैं काटके साथी शुबांगी मैं से बताईए कि मैं तीन दिन होगी है शुबांगी मैं दस तारीक, बीस तारीक और तीस तारीक को तीन दिन खांसकर महिलाओ का स्पेशल प्रोग्राम होता है उसमें आप लिए और अपनो नंबर छोड़े जिए चांट बोक्स में ठीक है सर थी विनोथ गाइकवार साब है विनोथ गाइकवार जी से मैं लिक्वेस करता हूं कि वह अपने आपको इंट्रूडिस कीजिए सभी को मेरा जैभीम नमपुद्धा इस समय आउनलाइन हमारे सभी भाई भन मारदरशक लोग खास करके हमें जो हर रोज गाइड करने वाले आदर ने कटके सर यह प्रोग्राम से मैं कई दिनों से जुड़ा हूँ और इस जुड़ने से बावजुद मैं खुद को बहुत लखी समझ रहा हूँ और मुझे बहुत प्रेज़ना मिल रही इस प्रोग्राम से कि दिन भर दिन मैं अलग-अलग चीजी को समझने की कोशिश कर रहा हूँ इस प्रोग्राम से और आज का जो यह टॉक था खास करके बता गया कि हमारा जो संगटन मजबूत होने की कितनी जरूरत है और अगर हमारा संगटन मजबूत नहीं होता है तो जो सविधान के बारे मे हम जो बाते करते हैं सुनते हैं लिखते हैं पढते हैं की बबा संगटन की ताकत है लेकिन संगटन में है तो फिर सेविधान की ताकत कुछ भी नहीं है ये मुझे बहुत अच्छा लग आज का टॉपिक का एक सब्जेक्ट और संगटन की ताकत जो सीख समूदाय के ऊपर एक उधारन देके बताया गया वो भी मुझे बहुत अच्छे लगी और इस प्रोग्राम से मैं बहुत प्रे इस प्रोग्राम से और प्रेरित हूं कि संगटन की कितनी जरूरत है और संगटन से कितने भी हम ताकतवान बन सकते हैं मैं खुद मैं परिंचे देता हूँ मेरा अभी कि मेरा नाम है पूरा विनोट शिवाजी गायकवाड मैं महाराश्टर से उस्वनाबाद दिश्टिक से हूं और मैं खुद मेरी बेबी दोनों हम MSW सोशल वर्कर है और स्पिरूचल हम TBMEG से सलगनी थे और सोशल वर्कर हम मा हमारा जो में उदेश है ओ है एट्रोसिटी के उपर काम करना जन जाकृति करना महिला सबली करने के लिए काम करना और खास करके रूलर डेवलप्मेंट के लिए हम काम कर रहे हैं इस करोना के दवरान हम लोगों को बहुत सारी मदद कर चुके हैं कर रहे हैं और हमें इसी सम है और कई सालों से अधर ने कटके साप मालशन कर रहे हैं मदद कर रहे है हर्थ हर दर्प से हर तर्प की हर से मदद कर रह यह कटके साथ उनको मैं हिस समय ठैक्यू देता हूं और आप सत्व मेरा बहुत सारा जयभीम थांक यू सो मच in प्रोफेसर क्या मेरी बात सुन रहे हैं प्रम कोपे जी अपना माई को लिया और संचिप में परिजे देखर बात कि कट्रे साब यह सर वो जो लोग ना उनमें हैं दिखाई दे रहे मुझे ता आप पूछी जिए वो परिश दे देंगे जैसे ध्रम सब्सक्राइब करता हूं कि हमारे बीच में आज जो भी नए साथी होंगे रुपए अपना हैंड्रेस कीजिए या फिर आप सीधा परिशे दीजिए जो भी नए हैं आज क्योंकि यहां पर मेरे लीस्ट में करीब अठारा लोग वे इसमें से बारा लोगों नहीं बात की है छे लोग बाकी है जो महरास से बाकी भी परिटिराज लोनारे जो पाली के प्राद्यापक है प्रिचे दीजे जी सर नमबुद्धा है सप्रेम जैविम आज अधरनिय कटके साब जी ने मुझे जोईन किया है आपने बहुत अच्छा यह प्रयाश शुरू किया है वी दे पीपल इस लोगन से हम जुड़े हैं और इस प्रोग्राम में आधरनिय सुदिर सर जी बहुत अधरनिय कर रहे हैं और तो जादा अधरनिय करेब जा सकते हैं तो जैसे हम पाली के पाली का ग्यान प्राप्त करते हैं तो ज्यादा सविधान हमें समझ में आता है तो पहली बात तो यह है तो सविधान समझना चाहिए उसके बाद हम पाली सिखेंगे उसके बाद हम बुद्धिसम सिखेंगे तो बाबा साब बाबा साब ने जो हमें भलूम 16 दिया है 16 में जो भी पाली का ग्यान दिया है वह वह भी पढ़न तो यह यह बात मैं कैता हो कि हमारे महाराष्ण में भाल भरती है इस वाल भरती में क्या होता है कि अभ्यासकरम बंडल जो है उसमें जो भी नहीं-ञीं किताब लेशन में पोएम में तो सबी बच्चों तक जाएगा और ये सभी के लिए अच्छा होगा प्रयाम के लिए सब्रेशन में उनकी सब्सक्राइब कीया साथ-वारोगैद है इसके साथ-खाध सब्सक्राइब किया है इस में मैंने इस्परणी कीए अभी प्रजावती पंडित तो नहीं होगा तब तक कुछ काम अच्छा नहीं हो सकता है इसलिए हम इस संगटन में सभी लोग अच्छा काम करेंगे आपके साथ है सभी सभी जुड़ेंगे तो अच्छा काम होगा धन्यवाद आपका शुक्रिया कटके साथ अच्छी बात किया आपने यहां पर कापी सारे हैंड रेज है प्रजावती पंडित जी है मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इंट्रूश कीजिए प्लीज अपना वीडियो को लिए जैविम सर नवो बुद्ध है अपना वीडियो को लिए मैं जैविम सर मैं एक हाउस वाइक हूं और बंते प्रशिल रतन जी ने हमें इस ग्रूप में जुड़ाया है और हम नाकु से बात कर रहे हैं अच्छा लगता है कि अभी सविधान के ऊपर भी एक ग्रूप बनाया और अपने लोग जागरुत हो गए मतलब इस माध्यम से अगर हम लोगों के समझ में भी आ जाएगा कि सविधान में क्या क्या चीजे हैं और हमें इसके लिए कैसे क्या करना है कैसे फाइट करने हैं अपने हकों के लिए कैसे बाबा साहब नहाएं सब न्याय समता बंदुत्व यह सब सिखा तो दिया लेकिन हम लोग अपने अपने में ही लगे वो मेरा है यह उसका है इसी में लगे आज का जो सत्र था उसमें मैं बड़े लेट से जुड़ी थी और सर के विचार बड़े ही अच्छे थे अच्छा लगा सब से मिलकर और स चली गई थी और अभी इससे जुड़े हैं तो सब चीजों का नॉलिज बढ़ेगा और जो भी अपने समाज और सविधान के बारे में जो सब चल रहा है उसके लिए जागरूत रहेंगे थैंक यू जैवीम सब्सक्राइब आपके जितने वे लोग होंगे जो आपके साथ काम करते होंगे उनको भी इन से जुड़ाइए और अपना नंबर चैट बाक्स में छोड़ दीजिए हमारे बीच इस सोलूशन है रुपया आप बात रखे और अपना नाम बताईए नाम और इंटूडूस की सब्सक्राइब अपने अपने अपना माइक माइक अन्मुट कीजिए माइक कीजिए प्रजापती जी अपना हैंड को डाउन कर लेजी इस सोलूशन माइक अपना बंद कर दिया है आपका हैंड अबी रेज हैंड को भी डाउन कर दिए हमारे बीच मुकुन ताटे साहब है क्या आपका हैंड रेज है रुपय अपने इंट्रूस किजिए अपनी बात रखी है नाम अन्मूट कीजिए अन्मूट कीजिए सर रिफलेजिगुग है है अजय को नो भूट है थी है रुझ कर दिया थेवारेख़ जिए रहाँ पालो के अखना सब द्स इपाता पंद कर भाओजर्यार ब्हुजशन आपका。 सबस्क्राइब गजिस द्रम कर बहुद श्रवार का अधिश्र जाने लुटर्टा का निग्शेए वगा को सब्सक्राइब कि अपना माइक बंद कर लिए जो भी है आज जो नहीं जुड़े हुए उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि अपना हैंड रेस कीजिए अपनी बात परिच्छे दीजिए जो भी साथ ही नहीं है काटके सब मैं विरेंदर सहा उत्राखन सबी लोगों को मेरा साधर जैभीम नमो गुद्धाई हमारे भाई कुमर भारती के नाम से जुड़े हैं उनका प्रिच्छ लीजिएगा यास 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 आप किजिए इंट्रोडिस कीजिए उनको किर्पया कुमर भारती जी अगर हमारे आवाद सुन रहे हों तो किर्पया आप अपना प्रिचे कीजिए नमो बुद्धाय नमो आ रहातु है युऌ में बाघ्वाह भारती जैभीम जैविम जैभीम सर्मा हुठाकन्ट चौमूली डिस्टिक्स हूँए भाठव की लोग से लॉम करता हुए है हाई येस येस मुलीज भार्ती साहब जी सर जी सर तो मैं जैसे बाई ने में जी मार्गिल संक्राइब करा तो मुझी इस मेटिंग में चुड़वादा मैं तेह दिल से दंद्यावाद करता हूँ आप दोगुने आवे शंगठन में चुड़ाने करती जाइब हलो जी अवाज नहीं आ रही सर अरती साथ जी सर आवाज नहीं आ रही सर बहुत करकर करदा है आख की बुली बुली आ रही है कि येस तुसर में उत्राकरण सब्सक्राइब बड़े भाई लखे रहा है तो हम दन्य गा करते हैं जैदी नमगुद्धाइब नमगुद्धाइब यह हमारे बीच रवीश आनंजी है रवीश आनंज साप प्लीश अन्मुट किजिए रवीश आनंजी क्या मेरी बात सुन रहे हैं आज के आज के प्रोग्राम में जो भी नए साथी है उनसे में फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूं कि कुरुपया अपना हैंड रेस किजिए या सीधी बात किजिए मेरा नाम मैयूर सर है और यहां पर दो प्रोग्राम मैंने अभी तक देखे हैं जो भी तो यहां पर एक हरसदीप कामडे साब का जो इस समता पर्व बोलके बहुत अच्छा प्रोग्राम चलता है उसके बाद अब प्रोग्राम प्रोग्राम बहुत अच्छा कंशेप्ट है सर और यह हमें वर्ल लेवल तक पहुचाएगा मैं सर बहुत सराना करता और मैं तहे दिल से इसका स्वागत भी करता हूं और इसका प्रचार भी कुरूंगा त्हांकियो थांकियो प्रोग्राम बहुत बढ़िया मुकंद बन्सोर नावाच चकुनितर वेक्टिया अ है कुरुपा या तैन्नी आपला चेहरा दिसो द्यावा पूर्ण शेरीर नकुल मुखुंद बंसोर साहब हाँ तेन्नी व्योस्तित नहीं ते वीडियो लावले तेन्नी हाँ सर जैभीम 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 नुद्धाय पुर्ण तुम्हें आपका अधिसत आई सगड़े मुझे कुछ बोला गया सर मैं सून रहा था आपना परिचे दीजिए सर बंसोर साथ जी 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 मेरा नाम मुकुंद बंसोर है सर मैं तुरुग चत्तिजगर से हूं और भारती स्विदान स्विश्व समीति का एक ठोटा सा सिपाई हूं और आप लोगों को बहुत कि रहें का यह भारत के लिए पूर भारत के लिए मिसाल बनेगा इसी स्वास के साथ हम इस कारे को आगे में लगन हो गया हुए आप लोगों ने सभी ने बहुत आशित दिया इससे मेरा परिवार भी बड़ा गदगद हुआ आपके आशिरवाद को सुनकर तो आज मैं कुछ बोलने के मोड में नहीं हूँ और मैं कल से आपके साथ कंटीनू रहूंगा सर इनी सब्सक्राइब आपकी नाती को अच्छी लंबी उमर मिले और वह साथ के आंदोलन में वह सुरू से जुड़ा रहे हैं यहीं हम सोचते हैं अज सब्सक्राइब हैं जुड़े हुए हैं वह एक वार इंटरनेशनल से एक हो है और भी वह उसी तरह भारा था मैं कि इंटरनाशनल लेवल से अगर कोई है तो कुर्पया अभी तो बुली आप जब आप बोलेंगे रहा हम तो कभी भी आपको इन्वाइट करने सब्सक्राइब यस प्लीज प्लीज दर्माहे जी माहे सब्सक्राइब आपको देर से हमने आमंत्रित किया है प्लीज नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं नहीं हूं मैंने तक्रिमन पांच-छे बार जोईन किया है पहले भी और सब्सक्राइब सब्सक्राइब बहुत अच्छी बात करते हैं मेरे दिमाग में एक बात आई है अगर आप इजास दें तो मैं बोलूं हमारा जो मसला है जैसे सुधी रासिंग जी ने कहा कि आओ जुड़ें जितनी भी संस्ताइं हैं जितने भी जुड़ चुके लोग हैं उनका ये नारा है कि जुड़ेंगे तो हमारी काम्याबी होगी मैं यह सुचता हूँ जो मेरा अपना एक्सपीरिंस है जो मेरी सोच है वो यह है कि लोग जुड़ते क्यों नहीं क्या वजा है पहले एक जो इंट्रिड्यूज किया उन्होंने बात कि के पहले विधान के बारे में जान लें धम के बारे में बात बाद में पता कर लेंगे इसलिए मैंने दिमाग में आ कि मेरी बात को क्रिटिसम ना समझा जाए मैं सर्फ यह करने आता हूं कि अगर हम धाम को समझेंगे अगर हम धाम को समझेंगे अगर हम धाम को समझेंगे अपना माईक बंद कर लेजिए बेने दोर्मा जी बोलें सर बोलें यह सर कंटिनी कीजिए प्लीज हम सर हम को इकठा होना है सबी हम चाहते भी है और हम कहते भी है लेकिन क्यों नहीं हो पा रहा है इसकी एक खास वज़ा है हमारी जो मुश्कलाएं हैं वो सभी की एक हैं जब हम बात करते हैं तो ही बात करते हैं कि हमको दिक्त क्या है मैं जिस समस्ता हूँ कि जब तक हमारे बीच में धम क्या समझनी आ जाता धम के बारे में हम जान नहीं लेते जुरूरी नहीं कि हमको भड़ती करनी है धम की लेकिन उनकी जानकरी होना बहुत जुरूरी है हम अगर हम एक धम के लोग होंगे तो हम एक संग के भी होंगे अगर हम एक धम के हो गए हम आट्रमेटली एक संग के भी हो जाएंगे संग का मतलब आप सबी समझते हैं कि संग कचको बोलते हैं अगर हमको चाहिए कि धम को भी जैसे बावा साब की जो खास्यत है, उनकी खास्यत है वो पूरी जिन्दगी हमारे लिए लगाई है, उनकी जिन्दगी का या उनके विचारों का कोई भी पहलो ऐसा नहीं है, जो हमारे फाइदे में ना हो, जो हमारे एकट को ना होने देता हो, इसलिए हमको सियासत में भी रहना है, हमको समाज का मज्रूप में हमको धर्म को भी साथ लेकी चलना है धर्म में अपनी बात नीं कह रहा है धंप की बात करता हूं हम धम को अगर साथ लेकी चलेंगे तो हमारा जो एकाठ है उसका मकसद हो जाएगा कि हमने कर दाले होना However तक हम धम को नहीं समझेंगे, हम अपने मकसद नहीं समझेंगी, तो हमारा कठा होना मुश्कल ही नहीं, नामुमकुन होगा, इसलिए हमको दो बातों पर ध्यान रखना चाहिए, जैसे सुधिवी साब ने पहले काया, मैं उनकी सभी बातों से बहुत मुतासर हूँ, मैं जो समझता हूँ कि हमको अपना मकसद समझना चाहिए कि हमारे हक क्या है, हमारे हकू क्या है, वो हमको तब ही मिलेंगे, जब हम एक धम के शतरी के मीचे आएंगे, तो हमारा काठ भी हो जाएगा, हमारे हक भी हो जाएंगे, और हम एक इज़त की जिंदगी, एक फखर की जिंदगी हम जी सकेंगे, और हम फखर से जय भीम नौमुदय कह सकेंगे, जय भीम, नौमुदय, बहुत-बहुत धन्याबाद वीजी, आपने मुझे टाइम दिया, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, वेरी मस्स सर, दरंशर, यहाँ पर अनन्द तुरुप्ति राओ जी का हैंड रेज है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज, बात रखिए, इंटर्डूश कीजिए, जय नौमुदय, जय भीम, नौमुदय, सर, मैं, वैसे तो मैं उत्तर प्रदेश, जिला फरुकवास से हूं, लेकिन अभ वाजिक रूप में जो कार्य है, वो यह है कि मैं महला समरिद्दी और महला सिक्षा के लिए योगदान कर रहा हूं, और मैं अपने ग्रामीनिस्टर पर यह सोचता हूं कि हाँ, यहाँ पर महलाओं का विकास होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे यहाँ लोग महलाओं क सिक्षा के लिए ज्यादा नहीं सोचते हैं, ज्यादा ज्यादा इतना सोचते हैं कि हाँ दस मीं पढ़ गई, बार मीं पढ़ गई, उसके बाद उसकी शादी कर देते हैं, यह ज्यादा सोचा जाता है, तो मैं वहाँ पर एक प्रियासरत हूं और वहाँ पर कोसिस कर रहा जाए और उन पर विकास के लिए आगे उन्हें बढ़ाया जाए क्योंकि महला जो एक है मूल है पूर्ब ये कहना चाहिए प्रथम सिक्षक जो डॉक्टर घिम्रामेड करने भी कहा है कि हाँ प्रथम सिक्षक महला ही होती है जो हमारी मां होती है तो मैं यह मानता हूं कि अगर जो हमारी मा है अगर वो सिच्छत होगी और सारी चीजह होंगी तो हम कहीं ना कहीं आगे बढ़ सकते हैं और आगे कुछ ना कुछ कर सकते हैं तो उस दिशा में एक प्रियासरत हूं है एक छोटी सी एक लाइन में कहना चाहिए तो बावा साब ने अपनी इन शब्दों में अपने पूरे जीवन को निर्धारित किया है जिन लोगों को कुछ नहीं पढ़ना है समिधान नहीं पढ़ना है कुछ नहीं पढ़ना है अगर वो कुछ नहीं पढ़ना चाहते हैं तो बावा साब के दिये हुए तीन शब्दों को सिर्फ अगर अपने जीवन में अगर अन तो आपको संगठन करना है क्योंकि जैसा कि आप वी हमारे जो पूर जितने भी महानभावन जितने लोगों ने बात करी है वहां पर एक बात आई है कि संगठन बहुत बड़ी चीज है कि बिना संगठन कि आप अपने अधिकार के लिए मांग नहीं सकते कुछ नहीं कर सकते अगर आप आपका संगठन अगर प्रॉपर नहीं है तो आप कुछ नहीं कर पाओगे तीसरी चीज है सिच्चतरों संगठतरों और संगर्ष करो संगर्ष का मतलब यह नहीं है कि हमें अपने लोगों से लड़ना है या किसी से नहीं अपने लोगों को जोड़ना है और संग नहीं पा रहे हैं चीजों को जहां पर लगता है कि अरे एक दो लोगों की बात सुनेगा कौन अरे खर्म सन्गर्श करने की जरूरत है और सारी की सारी चीजों को समझने के बाद ऐक चीजों मेरे मन में आती है वो दो लायनों मैं खतम करता हूँ अपनी वात को यह है कि तट पर बैठे बैठे तेरे हाथ कहा कुछ आएगा रत्न मिलेंगे तुझको जब सागर के तह तक जाएगा कुछ ना हाथ कुछ ना आए हाथ समझना दुग की अभी अधूरी है चाहें कितना भी मुस्किल हो पहला कदम जरूरी है पहला कदम जरूरी है इसी वाणी के साथ मैं अपनी वाणी को वराम देता हूँ जैवेव नोर बैठेंग्यू राव सार प्लीज अपना मोबाइल नंबर चार्ड बॉक्स में छोड़ दीजिए जी बिल्कुल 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 यस यस तो नाइस अभी और कोई साथी नए है तो खृपया अपना परीचे दीजिए कोई नए आज जुड़े हैं प्लीज हाँ रगुनात अहिवार सर अहिरवार सर मैं यहां पर सिविल कॉंटेक्टर हूं यह मेरा चोटा सा परीच्चे है सर हमार बीच माता भी कनों के जी जुड़े हुए है नाचांगा परिच्चे दे यह जेस माता जी कनों के प्लीज अन्मूट कीजिए साथियों तब को जदीन जवारत नहुंदा नहीं अब जवारत नहीं हो जाएंगे जवेश्टेशन सुपरिंटेंडेंडन तो 17 सार हो गया रिटायर होकर के अभी मैं इज़र बस पाटी पॉलिटिकल खिल्ड में काम करता हूँ लेकर आप आए जो वीदी पीपल का निशन जो है इसमें हम अच्छा मौसूस हो रहा है इसमें मैं इससे जुड़ा हो और जुड़ा रहोगा ऐसी मेरी इच्छा है कि ये संगतन अच्छा बढ़े दिन दूनी राज चोगनी बात कहते हुए आप में छोड़ दीजिए से कि तर संगठन है हमारा संग थंग है हमारा संगठन नहीं है और को ने साती है हमारे बीच हिसार से जैसील सर है जैसील सर प्लीज लेट पहले से जुड़ा हुआ हूं आप लोगा हुए आप जूड़े हैं शिक्सा ग्रहन कर रहा हूं आप लोगों को देखके बाकि आपने बुलाया तो सभी सम्मानिसात्यों का अभिन्दन है जैवीम नोवम भुताय है काटके साब का अभिन्दन है शुली राजदी का अभिन्दन है विदेश से जो जूड़े हुए उनका भी अभिन्दन है और मैं आप लोगों के साथ काम करी रहा हूं इतना ही बनता है सोसल वर्क कर रहा हूं आप लोगों का जो भी आदेश रहता है वो ममान के और अपने यहां इसार से जो सत्परकास जी हैं उनके साथ विशंपर रहता है आप लोगों का इनी बातों के साथ मैं रेल्वे से रेटाइड हूं रेल्वे होस्पिटल आगरा से रेटाइड हूं चीफ और पुशंप्रेंड के पस से इनी बातों के साथ मैं अपनी वाने को आपका बहुत बढ़ी है इंटर्नाशनल लेवल पर कोई और साथी है कुर्पया मैं उनसे आमंत्रीत करता हूं उनको कोई यूके यूएस से कोई है सुधीर राज सार करमवीर सार अतुल चाटके सार जी जी काटके साथ हाँ यस यस आगे की कारवई आप करेंगे आप कोई बात निक करवा लेते हैं आप अपलो साके साथ है अपल चाटके सार जी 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 यस यस तो अपला साके जी थोड़ी देर समाले एंग्रिंग ओके सार परिचे का रावंड खतम हो गया है अप परिचे कर रहा है उनको आमत्रित कर सकते हैं तो तो से संथिंग और भी हमारे साथ जो भी साथी औरेंट से जुड़े वे हैं वो साथी वोलिंटरली अपना नाम दे सकते हैं अपना परिचे दे सकते हैं या कोई विशाथी जेंका परिचे चूट गया है वो साथी अपना हैंडरेश करके या बिना हैंडरेश करके भी अपना परिचे दे दे संच्छे में अपना परिचे रखते हैं मैं एक संग का सदस्य हूं और आप सभी सात्यों से लगवग पिछले दोड़ाई में जुट रहा हूं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे लगता है कि लोगतांत्रिक जो रेपब्लिक जो पहल है संग के रूप में वो हमें हमारे अधिकारों की आधरी सीमा तक लेजा सकते हैं तो इसी परचे के करम में मैं चाहता हूं जो भी साती छूट गए हूं या जो नए साथी आज सदन में आये हूं उन साथियों से मेरा अनुक्रे है कि वो अपना परचे दे और एक प्नेट अपनी बात भी रखते ह कोई प्यास साथी जो छूट गए हूं जय विम नवव गद्धाय सर जय विम मैं शरी कांटर गिला आप पुर से हूं आज पहली बार आपके आज बहुत अध्य लगा बहुत इंपल बहुत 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 बंदी और मैं आगे मुझारा रहूंगा आज मेरा पहला गिन है हलो अनो के सर अधर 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 कर अपना माइक म्यूट कीजिये अनो के सर प्लीज कि अपना इंट्रोडेक्शन दे रहे थे उनसे रिक्वेस्ट है कि वह अपना चैट बॉक्स में अपना इसके अलावा हमारे कोई भी साथी है तो वह भी अपना परचे दे सकते हैं जो छूट गया हूँ कि मुरदबाज से वीना जी जुड़ी है काफी देड़ से मैडम परिजय दीजिए अपना प्लीज ओके मैं वीना मैं वीना मैं मेरी आवाज आप सुन पा रहे हैं अपना परिछे दीजिए और अपनी बात भी रखिए यस तर जैभी मनम पता है सर जैभी मैं मैं वीना सिंग कुल होना है वीना उर्प पर रुपी आडे कने इंटर कॉरेज मुरादाबाद में लेक्टरान हूं सर और वाइस एस वाइस फिंसपल भी और सर मैं काफी दिन से आपके इस प्रोगाम से जुड़ी वी हूँ आपका क्या हम सब का प्रोगाम है सर बहुत अच्छा रखता है एक यही हम सब का एक मिशन है एक मोटो है जो हमारे बाबा साहिब हम सब को देखे गए हैं कि संघर्स करना है संगठित रहना है और होने का संगठित होने का और अपने कर्तव्यों के प्रति हम निश्चवान बने रहे कर हम आगे से आगे बढ़ते चले जाएं और अपने इस जो मिशन है हमारा संगठित होने का एक आगे बढ़ने का हम उस देशियों को अपने पूर्ण करते चले जाएं और एक उदारबादी विचारधारा के साथ आगे से आगे बढ़ते चले जाएं यही है मेरी अपनी सुपकामना है अपने लिए और सभी के लिए थैंक यू सब कि मैं और भी कोई मुरादाबास से अमित जी जुड़े हैं बेसिक से हैं वो अमित जी अमित सर प्लीज अपना पर्चे दें जी सर जी प्लीज अपना पर्चे दें जी सर मैं अमित कुमार मुरादाबाद से हूं और व्रादाबाद यूप से बोल रहा हूं और मैं से जूनियर हाइज स्कुल में सहाय गद्ध्यापग हूं यहां पर और मैं भी सार पिछले लगवग दो धाई महीनों से लगवग गड़ा हुआ हूं वीदा पीपल से और लगवग मैं दो धाई महीने से सुनता ही रहता हूं मतलब जो मीटिंग बगेर होती है जितना भी समय मिल पाता है एक घंटा दो घंटा जब भी समय मिलता है मैं सुनता हूं और मतलब इसका कॉंसेप्ट मुझे काफी अच्छा लग रहा है और लोग को और और भी जैसे बहुत सारे संगटाने मैं मैं जाता हूं मैं देखता हूं तो उ जैबिम सार जैबिम सर इसके अलावा कोई और साथी है यह हमारे जो पहले के साथी है किसी साथी को जानते हैं जो अपना परचे देने से छूट गया हो तो वो साथी उनको भी ट्रफूस कर सकते हैं उनका भी नाब है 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 इसलो है कांचन जुमना के है यवत मार्थ से ओके यवन मार्थ यवत मार्थ यवन को बाद यवन कोब यह विए महारा श्रम में है सब्सक्राइब एक तो कंचन जुमान के हैं आप अपना पर्चे दें प्लीज मैं कांचन जुम्ना के यौत माल से जै भीम नमा बुद्धा है जै भीम मैं बहुत से बज़त गर चलाती हूं मुझे बहुत अच्छा लगा है सिखने विलने वाला है ऑगे हम Livya आज अचरा ऑदली तो मुझे अच्छा लगा है गुड ह BAR इसके एक सेकंड हैंड गूष ह्यंज है टी हुड़ तैन् SUBSCRIBE भीम ऌर्ज सब्सक्राइब सब्सक्राइब जानना चाहे जैसे कि दूसरी में बतारों मीटिंग है तो मैं जानना चाहता हूं इसका थोड़ा अच्छा लगे रहेगा और मैं जुड़ने के लिए अगर बताना चाहूं तो इससे भी ज्यादा आज के टाइम में बहुत सारे बहुत सारे तरीके हैं जिन से जुड़ सकते हैं और भी असानी से और उससे आप लाख हो गया करोड़ों लोग जितने वर्जी जोड़ों इस तरीके से अगर आप बहुत से संचिप में रखेंगे तो बात है काफी लोग हजब नहीं कर पाद दें और सबके दिमाग में कुछ ने कुछ असी सी जाएगी कि जुड़ना किसलिए आज तक हम नहीं जुड़ेते तो हमें क्या नुकसान हो रहता है आगे किसलिए में रहती है तो उससे भी लोग बचके चलता है वह बच जाती है इक दुख की गुवेगी तो मर जाती है तो यह जुड़ना बहुत जुड़नी है जैसे कि हम पड़ेली के समाज की बात कर रहे हैं तो हमें फोड़ा सा दिमाग में श्ट्राइक करता है क्यो जुड़ना ऐस सब्सक्राइब कोशिश करता हूं आपको बहुत पहले में रिक्वेस्ट करूंगा उन साथियों से जिनके माइक्स ओपेन हैं वह अपने प्लीज माइक्स पंकर ले एक विदी साव अलो आपना फर्स सैकेंड टाइम जूड़े हैं तो आप जूड़े रहे हैं और दिल्ली से हमारे बहुत साती है आज मीटिंग üzeri से पीपल की वह सो फीजिकल मीटिंग भी थी थी को अगया कि आज मैं मैं फोड़ा ही थो जिट हो गया था इसलिए मिपिस कर गया आप अपना नमबर टूर जो भी साथी है आपने सीनिर परिहार सर परिहार सर आप साट क जी को बताने दो एक मिट में किलियर कर देंगे बताने तो साके जी के लिए और तैंक यू सर्ड कि साके जी अपना माइक करो प्लीच पैंक यू पैंक यू जो साथी अभी हमसे जुड़े वेते हैं और जिन्हों ने प्रेश्ण किया कि हमारे बहुत सारे पड़े के साथी ये पूश्ते हमें क्यों जुड़ना चाहिए जुड़ने से फाइदा क्या है हमारा अब्जेक्टिव क्या है हमारा मिशन क्या है तो एक लाइन की बात है कि सर सामुदाइक और समाजिक सुरक्षा के द्रश्टिकुलों से समान विचारों के और समान विचार धाराओं के लोगों को एक साथ रहना ही चाहिए यही प्रकृति का विधान है और यही प्रकृति का नियन जो एक जैसे लोग हैं एक जैसे मन के एक जैसे विचार के और एक जैसी विचार धारा के वही स संसार में अपने आपको सुरक्षित और सर्वाइब करा सकते हैं बटे रहकर हम एक दूसरे की ना सुरक्षा कर पाएंगे और ना ही खुद की भी सुरक्षा कर पाएंगे तो हमारा विजन बहुत किस्टल क्लियर होना चाहिए अगर हम विवस्था को भी आधार मानकर ये स्ट जो रोते हैं और शुरक्षा हमें बार बरेस नेचर के अगेंस्ट चाहिए उन जानरों से नहीं चाहिए जो और चिनों देखे सिद्धान पर काम करते हैं उन जानरों से चाहिए जो केवल और केवल अपनी भूख शांती के लिए किसी भी वेक्टिया किसी भी समुदाय की जिनसंख्या का हनन कर सकते हैं उनकी अधिकारों का लंगन कर सकते हैं उनकी जान तक ले सकते हैं तो सबसे बड़ी जित तो हमारी जिन्दा रहने की हैं और यह कहा गया है कि जिन्दा रहने के निमित जो भी आप काम कर पाए सकारात्म गूप से पॉजिटिव तरीके से हापस में जुड़ने का सबसे पहला इने का खायों होता है कि हमें मानसिक स्वाइब मिलता है थोड़ा सा दुछ हमा एक। सबसे ही ता सबसे पहले साज़ां चुरों पतुतकि सबसे 사र के वांगल ऑसता है यह साच है कि इंसान सारे काम खुद करता है दूसरा केवल उसको प्रेड़ा देता है उसको मोटिवेट करता है या उसको ये आशा व्यक्त कराता है या महसूस कराता है कि नहीं मैं पीशे कड़ा हूँ आप आगे चलो जैसे बच्पन में हम लोगो कहानी बताई जाती है प्रेडा स्रोत के रूप में कि एक पिता जब अपने बच्चे को मैचूर करता है उचाई से गिरते समय अपनी सुरक्षा करना सिखाता है तो बेटे से कहता है कि देखो मैं खड़ा हूँ चलो तुम इससे कूदो तो वो बच्चा अपने पिता जी के हादों की और देख करकी हाद मुझे बचा लेंगे वो बार-बार कूदने की प्रेक्टिस करता है और एक दिन वो उस उचाई से भी कूदने लगता है और उसके पिता नहीं रहते हैं भी वो जीवन की बहुत बड़े उचाईयों में भी छलाग लगाता है और तमाम बड़े-बड़े गोल्स उसी भाव से और उसी मोटिवेशन से वो कंप्लीट कर लेता है तो सबसे बड़ी चीज जो हमारे सामने आज की डेट में है जैसा आज भैश्विक परिद्रश्य बन रहा है पूरे संसार का जो पूरे संसार का सामाजिक, आर्थिक और राजनेतिक धाचा है उस आर्थिक, सामाजिक और राजनेतिक धाचे में जो आम इंसान जो हमारी जनसंख्या है सबसे बड़ी चीज है कि हम अपनी जन संक्या के लिए बहुत चिलते हैं. हम यह नहीं चाहते कि कि किसी दूसरे के बच्चे का या किसी दूसरे की जन संक्या का कोई भी अधिकार की बंचना हो या अधिकार उसको ना मिले. लेकिन हम साथ में यही तो चाहते हैं कि हमें हमारे बच्चों का उचित अधिकार मिले, उचित अनुपात को उनको नुट्रिशन मिले, उचित अनुपात में शिक्षा मिले और वो जो चाहता है जो रास्ट की जिम्मेदारी है रास्ट के fundamental rights ये कहते हैं कि मौलिक अधिकार वो विवस्ता है हमारे देश की कि वो किसी विव्यक्ति को अधिक्तम दिकास के सर्वत्तम अफसर प्रदान करती है वो जो कुछ बनना चाहता है उसके लिए रास्ट हमेशा सह जो जाँती है और वो कम परसेंट लोग अमारी आबाधी को कभी चैलेंज नहीं कर पाएंगे नौल से मग करवça न को यह जनता होती है, वो consumer भी है और वो voter भी है और वो ruler भी है तो बहुत मोटे-मोटे ताफ तोर पर अगर मैं यह कहना चाहूंगा कि जो विक्सित लोग है, जो corporators हैं, जो पूरे देश की economy को rotate करते हैं, जो हमारी small savings होती है, बैंक्यों को तुमी आती हैं या किसी दूसरे स्मॉल सेविंग्स की स्कीम में जाती है चाहे वो जनरल इंशुरेंस हो चाहे लाइफ इंशुरेंस हो सभी का पैसा वो कॉर्परेट धरानों को दे दिया जाता है वो अपने इसाब से प्रोडेक्शन करते हैं सरकार को उसके रि तो सोचे हमारे 100 रुपए के अगेंस्ट वो 35 रुपए कमाती है 20 पै कमाती है और हमसे साल के अंग में 4 रुपए दे तो यह जो कॉंसेप्ट है मनी रोटेशन का एकोनामी रोटेशन का आपके सम्वेधानिक अधिकारों का आपके आर्थिक लाव का आपकी मूलबूत आव हमारे पैसे से ही हमारे बच्चों के जीवन को अंतकार में डाला जा रहा है हमारे अधिकार चीने जा रहे हैं हमको शारीड की आतनाहीद दी घारही . हमारे साथ atrocities execute हो रही है untouchability आज भी दूसरे format में exercise हो रही है और हमें हमारे ही देश में अचुतों की तरह माना जाता है या हमारे साथ दोयम दर्जे का विभार किया जाता है हमारे लिए second class citizenship की संकल्पना हमें दी जाती है हमारे लिए services बात में रखी जाती है वो preferential services अपने लिए रखते हैं तो इन सब चीजों के against take अगर कोई mental revolution हो सकता है वो मानसिक करांती हो सकती है तो सबसे पहले हम emotionally एक दुसरे के साथ attack हो एक दुसरे के साथ combine हो और अपने common interest को share करें एक दुसरे से चर्चा करें चर्चा से ही किसी वीचे बस्तों की स्थात्ता होगी जिसमे common consent कराएगा जब common consent कराएगा तो गौतम बुद्धा के संग के सिद्धांत की निकट हम लोग पहुच पाएगे हम लोग यह नहीं कहते कि बिल्कुली हम उस पुरानी या प्राचीन विवस्ता को पुनरजीवित कर लेंगे लेकिन यह जरूर है कि जब चलेंगे तो पहुचेंगे और अगर चलेंगे नी तो कभी पहुचेंगे दूसरा इसके बाद कोई सवाल यह गी उठ सकता है कि बिना leader के या बिना किसी conceptual organizational principle के हम कहां तक चलेंगे केवल जुड़ने जुड़ने से क्या होगा तो दो तरीके हैं संग बनाने के एक तो तरीका यह है कि पहले हम पहले purpose decide कर लें फिर person decide कर लें फिर process और फिर उसका place decide करें दूसरा तरीका यह है कि जो संगठन का मूल भूत element है वो है मनुष्य है हम पहले मनुष्य को mentally prepare कर लें संगठन अपने आपन जाएगा संगठन को चोटी सी चीज है तो यह जो सकारात्मत व्यवस्था है संग बनाने की कि पहले हम लोगों को मंता त्यार कर लें mentally prepare कर लें तो जो व्यवस्था बनेगी हो बहुत अच्छी होगी और इस्था ही व्यवस्था होगी जो साथी कई बार प्रश्ण करते हैं मेरे मन में भी confusion यह रहा है अपने स्विंट लाइट में कि कभी जो MBA पढ़के आते हैं या जो इस देश के स्थापित शास्त्रों ने जो concept पढ़ाए हैं हमारे बच्चों को यह हमें भी पढ़ाया है न्बिए में पढ़ाया मास्ट आप पब्लिक एडिमिस्टिशन में पढ़ाया है राजमी टी विग्यान में पढ़ाया वो यही पढ़ाते हैं संगटन का आकार प्रकार और प्रकार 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 करता है वह बहुत इस थाई नहीं होता है जब तक पैसे का फोर्स होता है तब तक कर्मचारी काम करता है अब उनमें मंद का जुड़ाव देखिए कि जो कमर्शल और्गेनाइजेशन है जो संगटन जिन फॉर्मेट में आप देखते हैं कि उसका एक लीडर दिखता है उसकी एक इसपर संगचना दिखती है तो वह संगटन भादनात्मक लगाओ नहीं रखते हैं जब तक व्यक्ति को नौकरी करनी होती है नौकरी करता है अगर कहीं उसे 50,000 मिल रहा है दूसरी बंगल वाली कंपनी का अगर 55,000 देता है तो वह स्विच कर जाता है तो वह फॉर्मेट कंपल सरली इमोशनली बॉंड़िट नहीं वह केवल और केवल रोजगार के निमित नहीं जब तक आदमी क पेट या उसके रोजगार का मसला रहता है वो उपरी मन सही भले सही हो जुड़ा रहता है इस कॉंसेप्ट में भी दो तरह की थेयोरिया है अगर आप मैक ग्रेगर को पढ़ेंगे बाइफक्टर थेयोरी पढ़ेंगे एक्स और वाई बताया उन्होंने उन्होंने पताया क कभी कभी आदमी संग्टन से रुष्ट होने के बावजूद संग्टन में इसलिए काम करता रहता है जूकि उससे उसका रोजगार चलना होता है उसको परिवार चलना होता है लेकिन जब व्यक्ति के संगटनात्मक प्रतिधर्श का ये परिचायक होगी और मैं भी बहुत ज्यादा कौत वलतापूर तरीके से बहुत लालाई तरीके से इस तरफ देखता हूं कि अगर हमारा ये फॉर्मेट सफल होता है तो नो डाउन ये भी वर्ड क्लास मेनेजमेंट का हैस्सा होगा कि चीजें आपने कुछ हमारी समझी हैं मैं कहीं तक सफल हो पाया हूं इसके लावा अगर कोई और साथियों मुझे किसी का भी हैंड्रेज नहीं दिख रहा है और वॉलेंटरिली कोई साथी अगर छूट गया हूं आज की मीटिंग में या कुछ कहना चाहते हूं तो मैं आ प्लीज आपनी बात को रखें तक के जी एक रेड मित्रू नाम से है कोई नए साथी ऐसा है रेड मित्रू रेड मित्रू सर जैसा परियार सर कह रहे हैं मैं साधर साधुवास से आपको भी आवाज देता हूं कि आप भी अपना परिश्य और एक दो मिनट संग के बारे में अपनी बात रखें रेड मित्रू साथ जो साथी रेड मित्रू के नाम से जुड़े हैं मेरा उनसे आग रहे है कि वह एक बार सदन में अपना परिश्य और अपनी बात रखें सर उनका माइक सो नहीं कर रहा है सर अच्छा तो उनको हमारी आवाज भी नहीं आ रही है नहीं सर जी जी बैंक्टि शर मैं बाकी सभी शेश जो सदन में साती हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी साती है बगर कुछ कहना चाहते हूं मैं पहली बार सदन की कारवाई को प्रोसीड कर रहा हूं थैंक्स तु मैं सिनियर मेंबर्स जिन्हों नहीं मौका दिया अगर कुछ गल्पी हो जा तो मैं पूर उच्छा प्रार्थी हूं मेरा पहला दिन है तो मैं चाहता हूं कि जो भी साती सदन में है अगर उनकी कोई प्रेशन अगर कोई बात हो तो व करेंगे तो हमारे बीच में कंक्लूड करने के लिए करमवीर सर आप थोड़ा सा मेरा सहोग करें किसी सीनियर मेंबर करें कि साके साथ है कोई भी आदमी कंक्लूड करें आज के कि आज के सेमिनार को तो इनवाइट करें मैं वॉलेंटरिली रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी साथी आज की मीटिंग को कंप्लूड करने की जिम्मेदारी लेते हैं वो प्लीज आगे आएं और आज हमारे देव में होगा कि हमारी सबसे जल्दी च्यार मिन्नों में सबसे पहले मिटिंग खतम हो रही होगी जी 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 गया जी जी पहले नहीं ग्यारा क्या तो डाही डाही बज़े जली है मैं तो अब जोएं किया है आज सारा दिन जो मीटिंग रही वेर्ट्वल मीटिंग जो संद्रियों थी उसमें था मैं तो आज बहुत इच्छी रही वहां पर बहुत काफी ईश्पॉक्स ने भाग लिया उसमें और बहुत ही सकारात्मक रही और आभी मैं शाकी जे को सुन रहा था साकि जी ने जो explanation किया है concept का वो बहुती सुन्दर सब्दों में किया है उनों पूरे इतिहासिक परिपेक्ष में और वग्यानिक तोर से इस concept को समझाया है साके जी ने मैं उनको साधुवाद देता हूं और जिन नोजवानों के मन में प्रिसन उठा इससे भी खुशी होती है कम से कम उनमें ज आज देख रहे हैं कि कुछ नया जानने की इच्छा है पुराने से सब वो उप उप चुके हैं उसमें उन्हें अपनी कोई सुरक्षा नजर नहीं आ रही है और वीदा पीपल का जो concept है जुड़ने का एक होने का साथ रहने का जो एक वैग्यानिक concept है प्राकरतिक concept है उसमे से वो सुन रहे हैं समझ रहे हैं तो जानके बहुत खुशी हो रही है और वीदी प्यूपल इस जुम्मेदारी को निभा रहा है यह भारत की प्राचीन परंपरा है जिसको विश्व ने देखा है समझा है और जिस सिद्धानत के ऊपर आज भारत जो संस्कृति है विश्व को प्रवाविश्व को अपना रहे हैं और उन्होंने इसमें अपना विकास रक्षा व्यवस्था को पाया है लेकिन भारत ने उस प्राचीन अपनी संस्कृति को विश्व को तो दिया है लेकिन भारत से वो अभी लुप्त है तो आज जरूर्थ है हमने बहुत बाबा साब ने कहा कि संग्ठित रहना है लेकिन हम संग्ठन बना बना के अपनी शक्ति को हमने इतना बांट दिया है लाखों टुकडों में उसको एसास करना है कि उससे निकलना है और वी दी पीपल के कंसेप्ट को अपना के अपनी एकता को दिखाना है और उससे continuing अपनी स्यरक्षा ढूंड़नी है और उसका ताज़ात धार है हमारे सामने जो दो अप्रेल उनिस सो उथारा का दिन है उससे दिन हमारे अधिकारों को पारलेमेंट ने सीना छीना उन्हें कोई डर नहीं था क्योंकि हम चार लाग टुकड़ों में बटे हुए लेकिन हमारे कुछ मित्रों ने विचार किया और वीदी पीपल तो नहीं था लेकिन उसका विचार था उसके जैसे ही हम सडकों में आए दूसरे तिन पारलियमेंट को ठीक करना चाने सुरक्षा है इसी में और आप सब नोजवान लगातार साड़े-चार महीने से ये कौंसेप्ट चला हुआ है जिए मीटिंग का और पूरे देश विदेश ने जिस उत्सास से इसको सुना है और अपनाया है मैं आप सभी साथियों का बहुत-बहुत सादुबाद देत सुरक्षा मिले उनकी सिक्षा की व्यवस्ता बने उनके रोजगार सुरक्षी तो उनकी धन संपत्ति सुरक्षी तो उनका समान सुरक्षी तो इसलिए मैं आप सब को बहुत-बहुत सादुबाद देता हूं और इसको आप पूरी मेहनत से आगे खूब जारी रखे रोज इ करें और औरों को मित्रों को बताएं अपने रिष्थेदारों को बताएं सब संस्थाओं को इसमें जुड़ना चाहिए और बाबा साब के सपने को पूरा करके भारत को दूबारा से सोने की चिडिया बनाना है आप सब का बहुत सादू आज थैंक्यू कि अधिकार है मैंने उसी दिन फेरें से बात की जिस दिन डाट लगाई और मुझे पता लगा अतुल जी तो नहीं इतने जिग्यासा हैं वो तो कुछ करना चाहते हैं समाज के लिए तो मुझे तो बहुत Worti Е cuando आतुल जी में इतना वाइब ग्यान है तो हेर वह को हमारे डीडकर अट non प्киеड़ी और मिलते हमारे यह पहेरे हुआ अफि नहीं साथ को लिया आया प्रियार जी जी रो आवर करते हैं जी रो आज जो है ने आज पर दिन है एक मिनिटे की स्वर्जी है वो कई बार जोड़ते हैं अपना इंट्रोडेक्शन दे दे फ्लीज जी रो गया तो मर्जी बोले वो और जो भी रोस्त रहें तो अपने रिकोर्डिंग बंद कर दें लाइव बंद कर दें लाइव भी लाइव चल दें लाइव बंद कर दो और इस वर्जी जड़ा थ्रड़ा साथ करना हमें थोड़ी आए तो काफी जी अन आत्ते रहते वाव परियार सर रैड्मेट्रू सर का माइक करेक्ट हो गया तो एक बार फिर से उनसे पर्चे लिए उनको बुलाओ बुलाओ जो नहीं लग रहे हैं मुझे वो भी नहीं लग रहें तो आप को आवाज आ रहे हैं तो आप माइक उपन करिये अतना माइक को अन्यूट कर लिए सर इस्वार जी उनके लिए लो की सब्सक्राइब जय भीम जय सविधान नमोग जय भीम सर नमस्य एसर रिटार हूं आप अवे इंट्रक्टर से करनाल में मेरी दिया से हैं और में चोर महने से उनके जुड़ा हूं और जो बहुत कुछ चिकने को मिल रहा हैं और अपने दिकारों के बारे में जीची कर गयान अमको नहीं जा और विश्रीक रहे हैं और कई एक लोग को जोड़ने के प्रयास से किता लेट जया है आपका आप नमर डालना है इस वर्जी अपना इसमें चैट बॉक्स में तुबारा डाल देता हूं नमर डाल दिया में जानता हूं पर शली सत्यावान करम डीची के साथ मेरा लिंक पर जी एंक्यू जी तो हमारे करांतिकारी साथ ही है इस वर्जी अंबी वह करांतिकारी है आपको बिलकुल बिलकुल इस वर्जी बिलकुल आपका तो बहुत नाम लेते हैं वो सत्यवान जी यहां पड़ी लडाई लड़ी है हमने टिवाम्में में orn भी मेलकुल यहां लडाई है छी चल रही है लडें सबद्य हैं इनको बोलने दो बोलने दो अच्छा काम करोáticas हैं, मैं भी शीक रहे हूं भयाप बोलनो तो इनके साथ बात करो आप बोलते रहे हैं, और सबीजिक सुन रहे हैं, खाली में थोड़ा सुन रहा हूं, सभी सुनेंगे, सुनाइए खाल फैंक यू इसमर जी थैंक यू बोलते रहे ना आप जोड़े अपने साथियों को ज्यादा से ज्यादा दियों को जोड़ें परमबीर जी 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 जोग साब यह साकी जी तो हमारे मित्र हैं एक उनके भतीजे हैं हम तो इनके घर गए हुए है। जबी तो डाट लगी। हाँ तो घर के हमारे भाई हैं चोटे। जी-जींके चाचा जी तो इतना काम कर रहे हैं बहुत बढ़ा स्कूल बनाए हुआ है लाइब्रेरी बनाई हुई है हमारी किताबें मंगवाते रहते हैं लाइब्रेरी में रख्य हुई है वो तो बहुत संगर्शील है और अभी वहाँ पर जो भावा सा भगवान बुद्ध की मूर्ती तोड़ी गई थी वहाँ पर तो इनके पूरे से वहां तो साकी परिवार सिक्षा के शेत्र में भी और समाज को वहां आग दिशा देने के लिए भी धरम पढ़ाने के लिए भी बहुत दिनों से काम कर रहा है जी डेफनेटली से सर्थ मैं तो एक बार वहां गया था मेडिटेशन का कैम्प लिया था वहां पर सिखा कि ध है मैं बहुत-बहुत साधुबाद आपको देता हूं आप गार्जे ने आप कुछ भी कह सकते हैं डाट सकते हैं अब लोग के बच्चे हैं सर यह परंपरा होनी चाहिए यह मुल्य होने चाहिए हमारे यह और ग्रेट वहाल एप्रिशेशन पोर यू थैंक यू थैंक यू यह आपकी डाट का ही नतीज़ा है ने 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 हमारी बात होई तीशा के दिया तिंता मत करो जिए हम ऐसे थोड़ी साने देंगे बाइगों करेंगे कैसे क्या हुआ है लेकिन लोग बोल नहीं रहे हैं उसमें जनपुर से चला अपने काउं के लिए लिए माइक बंद कर लीजिए अपना आज़्ट कराने वाले इस तरह चलाना चाहते हैं कि जो हमारे साथ नौजवान सार्थि नौजवान साथि एक जो जनडेशन गयाप दिखने को मिलती हैं कि सफ्टरा से पच्छे साल के हमारे बच्चे करेंगे कि अगर आपकी करने का पूरा हम लोग का मन है और उस प्रोग्राम को करने के लिए हमने कई बार सुदीर भाई साब से भी कह repo रखा लगर्चिक बाकी उस प्रोग्राम को हम लोगसे करेंगे कि वो एक टीह horns In प्रॉग्राम को फिर अटृब्धा भाई साथ की तश्थिर भी लगवाई हुए के बीच में वह सुन्दर सुपर कलाकारों ने बनाई हुए मूर्तियां वो भी देख के आयते हैं कि हम लोगों के साथ कम्मुनिकेशन इस्टब्लिश किया जाए बाकि और साथियों से अग्रे करूंगा कि जीरो आवर स्टार्ट हो गया है तो वह अपने जैसे कि कोई नेता घडिया कि सिंके बोलते हैं कि संविधान की समिच्छा होनी चाहिए उनका नाम नहीं लिया जा सकता है तो मैं इस संदर में कहना चाहता हूं कि जो पूना पैक्ट पर क्या लिखित समिच्छा कोई एनालिसिस कोई रिपोर्ट कुछ मौजूद है आज तक पूना पैक्ट पे जो रिटेन यर्वदा सम्मिलन में गांधी और अमबेटकर सहाब के बीच में जो कमने लेवाड हुआ कि कुछ तो डॉकुमेंट्स मिलते हैं ने वह डॉकुमेंट्स की बात मैं नहीं कर रहा हूं जी जी मैं इधर कोई दस साल से कोई समिच्छा की गई हो और बुरी तरह ये फेल हुआ है इस पर हमें हमारा फिर से हुनाक चाहिए कुछ उसको तोड़ देना चाहिए हमें ये पूरपय को तोड़ देना चाहिए जी जी 불कुल फिर से जो बाबा साहभने डिमाड रकर उसको हमें फिर से वापस लेना है जी वो तो वी दी फीपल में जब साप इकठे होंगे तब ही तोड़ पाएंगे ने वो तो ठीक है सर लेकिन मैं अभी से यह बातें अगर सोचता हूं और पता करता हूं कि क्या क्या सोचा जा रहा है क्या लिखा गया अभी तक मेरे समझ से क सभी सथ Alors होता रहा है तो वो तो अभी भी उसको लिया जा सकता है इसकी बात रकी जा सकती है नई सब sait करके फिर से री डिस्ट्रिबूट करने में नहीं होगा इसको तो करेक्शन नहीं जाना पड़ेगा री डिस्ट्रिबूशन की बात मैं नहीं कर रहा हूं मैं तो सिर्फ जो पॉलिटिकल उसमें वो है तत्थ हैं जो यह डिया जा रहा था मैं केवल उसी संदर में कुछ कहना चाहता हूं सर प्लीज कहिए जो मेरा मतलब है क्योंकि बाबा साथ के समर्थन में ना तो उनकी उनकी कौम तयार थी ना उनका समाज तयार था इस बात पर उनने कई बार अपने आपको असाय पाया और कई बार अपनी बेवसी को जाहिर पी किया अपनी रैटिंग्स यह चीज एक चीज यह समझें कि क्या दो मतलब ती न सामिल कर दिया ना तर समझोटे बात आपकी ठीक है लेकिन जब कॉंसेटिविशन राइटिंग्स शुरुआप में कोई भी बात नहीं समझोटे में यह तो सत्रा सो तीहतर से पहले की भी चीज़े सामिल यह और सारे सब्रा सो तीहतर से लेकर जितने भी आट आए सभी आए तो पहली बार भारत सरकार नामी आया ठीक है मेरा यह पॉस्बिल नहीं है इसका मतलब यह हुआ से मौलिक मांग थी भशाँ की इन्य सो नौ में मारले मिंटो रिपार्म सब्सम्दो की gazette इन Special सब्सक्राइब करें CN. और कम्मोनल अवाड में यह सारी चीजे थी नहीं पहले कम्मनल अवाड की शुरुआत कहां से होती है वो भी तो देखना पड़ेगा कि कम्मनल अवाड तो कंप्रुमाइस था तो एक्षिल डिमांड नहीं थी ना पंडामेंडल दिमांड तो सेप्टि इसमें इसाहियों को ए तो आज तक जो सतर साल हो गए हम कहां तक पहुंचे हैं तो अभी दौड में बहुत पीछे हैं उसी के तो लिए बीदा पीपल सुरुआत कर रहा है लड़ाई लड़ने की उच्छी इस टाइम जो है न दो चिजों को पर हमें फोकस करना है इकॉलेटी जो बात कर रहे हम शोशल और आर्थिक बराबरी कि उस पे जो देना भी उस पे हमें करो जो से बिदान की बात है फिलाल और वह उसी का इस पार्ट है वह पार्ट है सारा तो दोना जो है वो हमें मिल ले रहे अधिकार शोशल और आर्थिक बराबरी की जो बात है मिला था वो भी छिनने को जा रहा है इसलिए वीड़ी पीपल की जरूता ज्यादा है पहले से भी बिलकुल बिलकुल तो छिनना जा रहा है काफी कुछ सर वीड़ी पीपल को यह जमीन में बच्चों बच्चों तक पहलाना पड़ेगा मुझे समझ में आ रही बात तो आप आप हम सबने मिलके पहलाना है यह काम तो करना है जरूर यह अभी सर हमने यह काना कि एक नए वाले प्रोग्राम में हम लोग 17 से 25 साल के बच्चों को इसल जी वो करतने हैं तो वो तो एक तरह से पूरी तरह से मनवादी वरस्था के लोगं बुराने समय से करते चले आ रहे हैं उन्होंने हमको फोन की हमारे कार्याले को हम से का कि आपके डिया पी का टाइम चाहिए तो आमने खांग एंधूा थीख यह लेकिन साथ में जब मैंने साथ कैसे चल सकते हैं ने का या होता होगा अब नहीं चलेगा बहुत पहले हो गया कि जब डिप्टी सियम्स आपको संकिसा में बुलाया था है लिकॉप्टर से पिछली साल की तो बात है न आप तो शायद भी लगता है वहीं से और वो वेक्ति मंच से नारे लगा के गया था जीए तो इस बात का अभी हम लोगोंने बिरोध स्टार्ट कर दिया और आप से भी कहूंगा जो संकिसा के आशपास की लोग है तो हमने कई अपने लोगों से भी लड़ लड़ी वहीं जाए उसे लेट गो नहीं करना है परियार से एक और मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे जो भी साथी चदन में जुड़ते हैं उनकी एक नेधिक जिन्मदारी होनी चाहिए कि जहां भी जो चीजें हमारे मनसुबों से मेल नहीं खाती है वहां हमें अपनी आवाज जरूर मुखर करनी चाहिए क्योंकि हम लेट गो क अगर आप आवाज सुन पा रहा है तो आप अपना परिच्छा भी दें और दो मिनट कुछ संग के बारे में भी कहें जैवीम सर जैवीम मैं प्रशाद बेंदेर से हूं मैं भुद्पुर्व करमचारी हूं रेलिवेकार और मैं आजी पहले बास में जुड़ा हूंचर आपको कहां से मिला कि मेरे इस पर कोई भेजे हैं तो अजानक मैं देखा इस तो तो मैं देखा क्या बात है देखू जड़ा पिछे से माइक के बाद आ रही है अजी मैं चाहता हूं अब इसमें जुड़ा रहा हूं और मिलता रहा हूं अब इसमें अब जो साथी आज की फिजिकल मीटिंग में दिल्ली में गौतम सर क्यांते तो चुक्कि अभी करंभी शर ने कहा है तो वह अपना अनुगों आज का थोड़ा थोड़ा शेर करेंगे तो जो लोग नहीं उपस्तित थे उनको भी कुछ बातें समझ में आ जाएंगे एक चीज तो मैं बताना चाहूंगा जो बहुत ही मुझे अच्छी लगी और एक नया शब्द आज मुझे मिला पराठा बैंक वहाँ पर चलाया गया जो भी से पराठे लेके आये थे वहाँ पर निखा हुआ था पराठा बैंक अ प्रांठा बैंक वैसे तो बहुत अच्छा बहुत कर दिया कि रुटी डैट है तुम सर जी जी पारांठा मंगाने का परांठे बनवा का देडियों है जो रोटिया है वो फूप जाती है पराठे का जो कंसेप्ट है वो यह है जो पराठे ले करके जाते हैं तो उसके साथ हम अचार ले करके जाते हैं सब्जी के उसमें जूरत नहीं पड़ती और जो पराठे वो जल्दी सा हमारे खराब बिनी होते रोटी क्या है रोटी सूख भी जाते है और उनको जो है खाने के लिए हमें सब्जी की जूरत पड़ती है अब सब्जी जब हम सभी लोग ले क करेंगे कोई सब्सक्राइब ले गया कि नहीं लेख लाएंगा तो पानटे खराब भी नहीं होते और अचार के साथ वोग उनहें आसानी से खा सकते पराठा समता मुलक पराठा सबी साथ ही जो एक मिनट यूगेंदर जी सबी साथ ही सुन ले शुदीराजी ने वीडियो डाली हुए प्रांठे के पे बिल्गुल यही बात जो बता रहे हैं चलो सुनके बताया होगा या जो भी है तो सुने तो मैं तो अन्यूब बता भाएं सारी चीज़य है उसमें भी क्यों हम परांठा यूज कर रहे हैं कियों दो एक्स्टा ले रहे हैं और सिर्फ परांठा ही क्यों परियार जी बबली हीरा जी ने अज सारा दिन वहां भी आरे आज विशेक पराज जी क्या कह रहे हैं मैं यह कह रहा हूँ कि पराठे हम लाए पराठे के पीछे लाने की जो इस्टेटेजी थी जो रीजन था वो एक बहुत अच्छी चीज़ है लेकिन आज जो सबसे बहतरी जो वहां पे चीज हुई है वो चीज हुई है वहां पे भावना की जो वहां पे काम हुआ है वह हुआ है भावना का जो जबजस्त पॉइंट था पूरी मीटिंग का वो पराठा और अचार ही था क्योंकि उस पराठा और अचार को साथ में खाने से जो भावना महां पे बनी थी वो देखने लाएक द्रश्य था कि इतने सारे लोग पराठे लेकर के आए सारे सब के पराठे एक जगहे खट्ट आए तो यही जो भावना है यही हम को जोड़ देंगी यही जो भावना है यह उसको सब को एक अच्छा करेंगी और सब्सक्रा काया ऐसा हुआ कि अभी दो दिन पहले तक लोगों के बड़े सवाल आ रहे थे यह क्या है पराठा और चार्व कैसे खाएंगे च्या करेंगे तो बहुत सवाल आ रहे थे लोगों के कि यह पराठे का क्या कॉंसेट है कैसे करेंगे क्या करेंगे यह से अच्छा नहीं लगता वो नहीं लगता बहिया वहाँ तो जो है क्योंगे हम सारे के सारे वीदा पीपल है हम ये बात नहीं डिसकर्ते हैं कि ये किसका कौन बैक wastewater तो जिसका कोई बेकड़ कर जबस नहीं थे पराठे इतने नेते कि वो बच भी गए लोग जो है कुछ लोग अपने घर ले गए कुछ लोग ने और लोगों खिला दिया और सबसे अच्छी जो बात रही कि आज हम सारे लोगों ने 30-40,000 रुके बचा लिए यह बड़ी बात है हमने क्योंकि हमने अपना पैसा भी बचाना है हमने अपना पैसा खराब नहीं करना है कहीं कहीं अलग अलग तरीके की मीटिंग लगेंगी अलग अलग तरीके से काम होगा किसी आदमी को जोड नहीं पड़ता जो आदमी दो पराठे अपने घर में लाके खा रहा है वो समाज म प्रवाइब दिल्ली के खाने का भाइब भरोसा नहीं है अब अच्छा है और जो आदमी अपने घर में खायेगा वो बेस्ट खाता है तो इसलिए जब वो बाहर लाएगा तो खाना भी बेस्ट होगा हाईजिनिक है सेफ है और हर तरह से वो अच्छा है ने खाली बच्छे हुए पराटे जो है बाहर कुछ बच्चे थे उनको मनिशा निघम जी ले गए उनको उन्होंने शायर माँ भी बात दी है वह अब जादा बहुत जादा परांटे ने बच्छे थे पूरा पूरा बता दिया था पूरा डिटेल आपका मोबाइल आपका नेट खराब रहता बच्चों से बात करो आप लेकिन आज जो भी कुछ वाज मजा रहे हैं प्रतरलाल सिंग जी को डग साब को अधर ने इसके बड़ी बात क्या हो ही प्रोंठे वाली ध्यान से सुनो प्रोंठे या खाना ले जाने का मतलिये था कि वहां यह जैसा कि हमारे कुछ साथी बता रहे थे कुछ कोमेंट्स भी कर रहे हैं उसमें कलियर यह लिख रहा है कि हम आपके बन रहे हैं भाईया हम आपके निवड़ रहे हैं इसलिए हम आपने रोटी लेके गए थे खाना लेके गए थे इसलिए हमारे लोग जो जाके वहां वह वह भी अपने प्रोंठे बना के लिए वह मंत्री नहीं आया हुआ उसका जवाब है करम्मीर जी उसका जवाब है वो जवाब आज बावा साम ने बताया है जो जमीन सरकारी है मैं उसी पा रहा था तो इसलिए आज जितनी संस्थाइं खड़ी हो और द्यान से सुन ले कुछ लोगों आज तक हमारा जो ना गोवर्मेंट और मंत्रियों से बहुत दूर करते रहे और उसका बहुत बड़ा नुक्सान हुआ आज जितनी गोवर्मेंट की बड़े-बड़े ना प्राइवेट या इंडिजिवल जो बने हैं वो गोवर्मेंट के साथ न से बने हैं आज हमारा कोई भी अगर ठीक दंका भावन है तो गोवर्मेंट की मदद से बनता है उसको अम यह मतमानों कि वो किसी पार्टी का है वो आपकी पैसे का है मैंने वहां में नागपुर कर दो चार करोड रुड बेने ते तो यहां बहुत सुद्र भावन खड़ा हो जाता तो इसलिए हमने थोड़ा सा बहार आना पड़ागा नोकृत पीक पीक दो इसलिए को फिसर विदा को नहीं चोड़ना चाहिए इसलिए कृधिक लिए करने पैसा निलगाना पैसा लिए तो गुवर्मेंट में जितने भी सवीधा ली जाए उतनी लेनी चाहिए और जहां तेक बात थी कोई साथी हमने और कोई भी मंत्री हमारा मंत्री हो जो हमारा समन समाज का अदमी हो दलित वैसी बिसी और माइनोर्टी का अदमी हमना कहीं भी बलाएगा हम जाएंगे और हमें इसके अलावा एक बात और यह भी है कि वहिया जब हमें पैसे बचाने ही है तो हमें तो कोई भी जगा दे दो हमें तो योगिंदर जी देते दो सो आदमी खटे करने की जगा अपने घर में हम तो उनके आँके बैठ जाएंगे हम अपनी बात करेंगे अभी जी हमारे मेरे बात करोगे तो क्या होगा तो हमारे नेताओं को बताओंगे जो बताएगा जब ही तो बगावत करेगा तेरी बात नहीं मान रहे नहीं और एक कमाल की बात मैं आपको बताता हूँ पिछले दो दिन से बहुत लोगों के मैसेज आ रहे थे बात हो रही थी कि जोए वह आप एक पार्टी के हां जा रहे हो यह कर रहे हो वो कर रहे हो तो भहिया उनसे का कि ठीक है आप दिला दो जो जो जगा आप दिला सकते हो अगर आप मानते हो कि आप किसी पार्टी से हो जो दावा करती है कि वहां दिला दो अगर आप मानते हो कोई ऐसी पार्टी से हो जो नेशनल लेवल पे काम करती है वहां दिला दो आप कहीं पर जगा दिला दो ना हमको हम पैसा नहीं खर्चा करना चाहते हैं अगर आप न अज्र्टीर्ड हैं वो उससे आगे सोच नहीं रहें लोगे जो जजनेंडा हैं वो उटिरियर हो जो मोटिफ नहीं हो समझते हैं वो आदमी हमसे जुड़ेगा, हम उससे जुड़ेंगे, मान लीजिये, अगर ये जहां आज हमने बैटके रोटी खाई है, वो जगा ना होती, या हमें कोई जगा ऐसी ना मिलती, जहां पे हम कुरसी, मेज, पंखा, चाय, कॉफी, सब हमें अवेलेबल कराने पड़ते, तो इ ऐसे concept के बारे में तो किसी ने सोचा ही नहीं, कि वहिया, तुम बिना एक रुपिया खर्चा किये, जो है, अपने समाज के लोगों से मिल सकते हो, बात कर सकते हो, बैठ सकते हो, तो हमें इस बारे में लगादार सोतना पड़ेगा, चाहें दस लोग मिलें, चाहें बीस हो जाती है, खाना सब एक जैसा लाइंगे, तो ठीक रहेगा, और पराठा आचार हम अपने घर में भी खाते हैं, तो इसलिए वो सबसे आसान, सबसे आसान, अप्शन है, यह तो कुछ लोगों तियोरी थी, कि बहुत कुछ नहीं होता है, लेकिन जूम से बहुत कुछ होने किसे नहीं है, मंतरी काब बने तो नहीं है, हम सारे जानते बात वी की, तॉक तम जी की पार्टी की कोई बाट नहीं है, के साथ भी काभी का कि हम दोनों ने मिल की और बहुत भरम कि ने रूटे इनकी पहले से रही है हैंरी जी की सुन ले पहले थोड़ी बात हैंरी जी बोल रहे हैं कोई सज्जन ये बात कर रहे हैं वह आपके हैं जाएंगे तो अगर हम इस बेस में अगर हम बात सोचेंगे रुट को बीज़े लिए को डाला को बीज़ेशपी को डाला तो इसका मतलगा कोई कांग्रेस का है हैंडी जी हमने सोच ले इस बात को यह नी नीशारा आपकी बात मैंने बुला वार्बार सर यह चीज तो बड़े प्लेट फार्म से ही चल ले थी कि जन पत्रियों ने बड़ा गरक कर दिया है सत्या नास कर दिया कुछ नहीं किया समाज के सारे लोग बुरे नहीं होते हैं आज इसका उधारण है कि देखे समाज में अच्छे लोग भी जो पॉरी होने देते हैं वह कहना क्या चारा उसकी सुन तो ले प्लीज मेरा कहने का मतलब हमारे पास जो लेंटर्ड रिसोर्सिस है वह हमारा टाइम है थीक है तो यह फालतु भी बातों में हम अपना टाइम और पैसा ना बरबाद करें जो मुद्दे की बात हैं हम उसी के उपर डिसकुशन करें वो ज़्यादा बैटर है सर्व ना जानना म You know हमारी आनन चलती है ना जैसी हमारी वर्चूढ चलती आद बिल्कूल वैसी एक्टूयल चली है अच मीइटिक शुरू हुई है लोगों का इंट्रोडक्शन हुआ है वाद जो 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 लोग आये थे उनका सबका इंट्रोड़क्शन हुआ फिर क्योंकि जैसा कि हमारे यहां वर्च्वल मीटिंग में होता है उसके बाद फिर मंतेजी ने मंगल मैतरी कराई और जो है मीटिंग खतम हुई है बिल्कुल ऐसी चलिए जैसी चलती है लास्ट में बीदा पीपल का लोगों भी देखे आये मंतेजी को मुनें बोला कि आपकी जो बिजरत बन रहा है उनका इसमें लगाए वह वह भी हुआ और महां लोग आये थे एक तो एक तो आपको मज़दार इससा में बताता हूं एक सजन आये थे जो उनका नाम याद नहीं आ रहा है, वो सक्टान है उन्होंने किया नम था तो वो ऑनकी बोल है कि मैं तो पहली बाल आया हूं मुझे नीम सिंग जी इसने दिनों से कह रहे थे कि है आप जुड़ जाओ, आप जुड़ जाओńsk coach, we डॉक्टर है मैं अपने घर के भार भी लगाऊंगा और इस मुईम में मैं हफते भर में 10 लोग जोड़ूंगा तो लोगों को ये चीज समझ आ रही है और ये जो भावना है लोग इस चीज को समझ पा रहे हैं तो आज बहुत सारी इसकी चीज़े होई मीटिंग में सारी जुडने जुडन मैं भी एक मिन देपने बात रखना जाओंगी आप भी दोती मां गवां जी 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 नमो बुद्धा है सब्सक्राइब अरे हर्देयल जी कहा है अभी बाहर गये हो अज़े बाहर गये चलिए ठीक तो लेंगे मैं ये बताना चाहते हूं सबको कि वहां पे एक नई सी चीजभी सिखिया है हमने के जब भी हम कोई पॉजिटीव चीज़े करते हैं और कोई अच्छी बात करते हैं तो हम बोलते हैं साधू नमो और जब भी घलत बात करें पूआ बताना दुबारा सुन दुबारा ने बताया हैं तो आज जब लोगों ने हर बात पे तालिया बजाई तो भिकु संग ने बताया कि अगर आपको किसी की कोई बात अच्छी लगती है तो आप इसको सादू सादू करिए तो तालिया बजदी बंदों के फिर सबकी बात जो सकारात्मक बात थी और जो अच्छे लोग अच्छी बाते कर रहे थे उनके लिए सादू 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 हुआ पिर वहां क्योंकि जब इतना बड़ीया काम होता है तो एकाथ कोई अलिमेंट ऐसा भी आजाता है जो उसकाम को डीरेल करने कोश्च करता तो एक एलिमेंट वहां पर ऐसे आ गए जिन्होंने उसको डीरेल करने कोश्च करी तो भाईया सबने बड़े प्यार से उनको बोल दिया कि आपकी बात हमको अच्छी नहीं लगी तो इसलिए अब जातू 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 किसको करना जातू जातू किसका नाम आगया इवे और नाम जानके करना भी क्या है ये ना किसी का नाम नहीं है यह हमें सब को अपने मैंन में रखना है कि जो भी चीज होंगी डिंश लेगे बोले जातू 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 अदिनेश नाम यह कि यह हो गया के भी फिजिकल मिटिंग से मापसम मिल लीए जी अच्छी बात है यह लीजी आगे है हर्द्याल जी जैबी नमभुद है नहीं को बता दूब जो लोग जो लोग में एक्ट्वल मीटिंग में नहीं थे उनको मैं बता दूब आज हर्द्याल जी का हैपी बर्डे टू यू भी है इतना सबस्क्राइब को भी आपको भी जैसी काम नाै तैंक यू आज ने बात हमारा मिलन साहारो इतना प्यार आपको अधिक्शना पाराट बूस्त में त्मक्राटीर काम नाई विए डिक्सक्राइब पूरा देश बैसुब कामना देराज से पहले ली ती नहीं जर और एक बाद हुई मीटिंग में कि आज मीटिंग में यह तैह हुआ कि दशेरा के बाद जो पहला संडे आएगा उसमें सब लोग अपनी फैमिली के साथ बुद्धा गार्डन में मिलेंगे हाना बना के अब अचार पराठा खाएंगे आप अपने साथ कियों को राजवीर जी बोल ना बोलो हैंड्रेज की जूरत नहीं है मैंने आज अपने जीजी को भी लेका है था वो बेसने में SDO थे उनके बेटे डीडीए के इंडर डायेक्टर हैं और एक अपना सेटरपर में मीजिक का स्कूल चलाते हैं दूसरा बेटा एक बेटी उनकी गवर्मेंट स्कूल में टीचर है वो आप अपने समाज वालों के उपर गाना भी सुनाया था और महीं अपने से ज्यादा गाने सुन्दिया वह आए नियाज मेटिंग में लेकर एक बात है शुझा लिखा और राइटर भी है लिखा उसी टाइम देसको गाया कि अधिक का मंगल कामना अपको थैंकि सेर थैंकि सब्सक्राइब में तो लगता है हम मेरी उजुवल की मेरी वाइफ सवनों की हमारी गरवापसी हो रही है अपने लोगों में सब्सक्राइब हमारे आदमी दुरुदर बिख्रे हुए इस बीको जोड़ों सभी को जोड़ार वापसी तो सारे करना चाहते हैं घर ही नहीं मिल गर है नहीं हमारा वीदा पीपल हमारा घर है अब गहर वाणना शुरू हो ना जी जी हमी मिल गया है और लड़के आए वे थे कुछ वहां से आए वे थे सब कॉल करके न मैं लेकर आए थे हम और उनको बहुत सबको बहुत अच्छा लग रहा है यह प्रोगाम आरके सर आरके सर आपने गाना सुना होगा ऐसे किराय के घर की आशाक्यों करते हैं जिसके बारे में भारती साहितिक लिखते हैं कि जिन्देगी एक किराय का ख्यार एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा मौत जब तुमको आवाज देगी घर से बाहर निकलना पड़े तो पर्मानेट गर तो मोक्ष है तो महां परिनिर्वान की तरह बढ़े जहां जहां आप बात करना पर्मानेट गर वहां सांती के कुछ नहीं स्थिर्पा है स्थिर्पा तो आपने अगर यह बात छेड़ी दिये तो सर मैं आपसे थोड़ा सब्सक्राइब को पूछने चाहूंगा है सब्सक्राइब करना प्रभावित रहता हूं आप इतने शालीन तरीके से प्रश्ण को रखते हैं कि तीर भी निशाने पर लगता है और काम भी वह जाता है लेकिन आपकी शालीनता बनी रहती है जी सर अगर हमने जीरो को डिफाइन करना है और जीरो और इंफिनिटी की डेफिनेशन समझना चाहूंगा जीरो किसे कहेंगा इंफिनिटी किसे कहेंगा अगर जोरी सर दे सके तो सीनियर है ना फिर मैं पूछिस करूंगा जोरी सर पहले जूनियर को देना होता है अच्छा सब्सक्राइब तो जाने में देखते हैं कोई गलती कमीन रहें आरके सर आपने बड़ा प्रश्न पूछा है और प्रश्न आपका बहुती हाई डिग्री आफ इंटेलिजन्स का है यह वैसा प्रश्न है जैसा हम लोग कहते हैं कि सर्किल का स्टार्टिंग और एंपॉइंट कहां पे तो सर आइंस्टेश्त की तेहिघां सरहारान। कि हम किसी बी चीज की अगर इनलिसिस करते हैं इस ब्रहमांड में तो इस बीढ़मांड में सारी equally नहीं संसार्वे सारी चीज तुलनी है तुलनात्मक है जैसे सुख की दुख तुलना में दुख है अच्छे के तुलना में बुरा है गुरे के तुलना में काला है तो जो अनंत है उसकी तुलना में काउंटर पार्ट जीरो है और जीरो उसे कहते हैं जिसे ओरीजिन है जहां से आप रिफरेंस लेत तो आपके साथ क्या आप कितना संतुस्ट है कितना संतुस्ट है क्योंकि दोनों से अगर इंट से देखें तो जीरो से वह देखेंगे और जब वहाँ शिफ्ट हो जाते हैं अगर आपका फ्रेम ओफ रिफ्रेंस आपका जो कॉडिनेट है ना वह जहां से रिफ्रेंस लेंगे वह जीरो होगा वो और जहां पर आप जिसको कंपेर कर रहे होंगे वह आपका टार्गेट पाइंट वह यह क्या है हाँ माइनस इंफाइनट भी है सर परियार सर अब जैसे आप जिदर देखेंगे जैसे आप एक तरफ देख पाएंगे तो पॉजटिव होगा और आपके सर के पीशे नेगेटिव होगा सब रिफ्रेंस का क्याले सर तो जीरो की वैल्यू से हो सकती है जीरो की ही तो वैल्यू है इंफाइनाइट तब जीरो है जब तक किसके साथ कुछ लगना जाए तब तक कोई वैल्यू नहीं सर जो आरके सर पूज़ने डिफरेंट चीज है आ दिफिए को आप लेंगेटियों को नहीं आप लेगना तरहिए जो इंग्जिस्टेंस की वैल्यू है ना वो दूसरी चीजों के पता सब्सक्रेंसित्यली है वह ठीप ली है और है इसको दूसरी नहीं क्वेदी चोद्री का सरे इंट्रेक्शन हुआ है कि हमें कैसे लोगों को जोड़ा जाए सर्व इसके बारे में तोड़ा सा पताना चाहिए जब सकते हैं तो यह जोड़ना पड़ेगी हमें बात करना पड़ेगी अगर नहीं बात करेंगे तो कैसे जुड़ेंग यह से नहीं बात करो हैं तो जोड़ने जोड़ने की बात ही आईगी तो स्के वीए उपर हम थोड़ा सा चरफा कर लेते हैं जानना चाहता हूं जैसे हम कोई ऐसा मेथड ढूंडें जिसे एक मिनट में पूरे हमारे समाज में परवस्तना जाए कोई करीका है जो एक मिनट में हमारा समाज चेंज हो जाए सब्सक्राइब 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 बाकि प्राइब बहुत है जैसे आप किसी बड़े राजा को मार दीजिए एक मिनट नहीं लगेगा वाइरल जैबिम बुला तो भी बहुत सारे लोग यह कट्टा हो जाते है लाल सलाम अलग बात है जैबिम भी तो उसके उससे कई ज़्यादा पाउर पुला आप इसे विचारदारा पर मत चाहिए कि फिल आवलेश कांतर है पूल और हॉट का डिफरेंसे जरी है देखे जैसे मैंने आप से कहा हलांकि बात बहुत बचकानी है लेकिन भारती राजनी थी नहीं इस बड़ी विचारदारा पर चलती है कि करांती बंदु किनाल से निकलती है लेनिन स्टालिन काल माक्स जैसे लोगों ने क्रम शाह एक ही विचारदारा को अपने अपने फ्रेम में कसा है शेडी संगवाद से जो जो पैटर्न था स्टालिन के समय तक आते आते वो सामय बात ब्रेक्तिवादी हो गया और ताज्य हमारा ही भाई एक ही घर में एक बहुत ही जड़ा मांसिक रूप से विक्षित होता है कम विक्षित होता है आप एक बार समझेए यह जो हमारे लोग है न यह प्रतिमानों के आधी आप एक किंग को डेर कर दिजे फिर मजा देखिए कांसिलिंग एज्योकेशन डिफ्यूज होती है धीरे-धीरे करके रिस्ती है इसके बारे में हम लोगों को यह बताया जाता है कि जो पॉजिटिव सुधार है समाज में वो शैने-शैने सभीयों में आते हैं अब सोचे दस लाग साल से लेकर एक लाग साल तक आदमी ने केवल चौपायों पर पाशाजी की नौ ला हो जाता है फिर इस थियोरी को मतलों बावा साहब जो फूल है जा पर यार क्यों नहीं समझता है नई सर देखे एक टाइम पर एक व्यक्ति एक ही विचारधारा का पूश्य को लंबे समय तक जो उन्होंने सुख दुख होगे उनकी एक्टिविटी उसी के रिलिवेंस में ऐसा अगर आप कंपेर करेंगे कि बाबा साब माक्स क्यों नहीं तो यह इर्रेलिवेंट कंपारिजन है दोनों की भावगोलिक सेक्षण एक और उनकी परिवारिक प्रस्ट भूमियों की भिंदता के कारण उनकी कारिश्यली सोचने करना जरिया उनके कारे करने के जो पैट अगर कोई साथी और बोलना चाहते हो तो वह जवाब दें मैं भी शामिल हो लूँगा इस पर मैं इस पर बोलना चाहूंगा जी आपका आपका जो प्रेश्न है उसको एक बार दिबारा से बताएंगे इस तो मेरे प्रेश्न नहीं था मेरे शाक्या जी ने जो जवाब दिया था उसी पर मैंने प्रेश्न किया था वो उनने बता था कि एक मिनट में करांती कैसे हो सकती है तो शाक्या जी ने उसके बारे बताया कि एक मिन में क्रांती हो सकती है, राजा को डेर कर दें, एक मिन में क्रांती हो सकती है, लेकिन सवाल ये है कि क्रांती पॉजिटिव या नेगेटिव, क्योंकि जो नेगेटिव चीज है, वो आग की तरह फैलती है, पॉजिटिव चीज शाक्या जी ने उसका जवाब दिया, वो रिस रिस के चलती है, तो कोई भी revolution जो एक positive approach रखता है, वो create होने में time लगता है, अगर वो create होने में time नहीं लगेगा, और एक second में positivity आ जाएगी, फिर तो सारे revolution बेकार है, फिर तो कोई करांती की जरूरती नहीं है, अगर एक second में क एक second के time में हुए हैं, या वो एक event से वो vast बन गए हैं, वो negative power के साथ आगे गए हैं, वो positive power के साथ आगे नहीं गए हैं, और ऐसे ही, अगर हम लोगों, अगर हम ये सोचें, क्योंकि हमारे जितने यहां पे conversations होती हैं, वो हमारे context में होती हैं, अगर कोई ऐसी चीज है, कि वो हमको एक second में, या एक minute में, एक साथ जोड़ देगी, या एक साथ हमको जो है, वो करांती ले आएगी और हम सब कुल बदल देंगे, अगर वो ऐसा है, तो we the people का concept जो है, वो फिर किसी काम का ही न है, तो अगर हम positive काम करने जा रहे हैं, तो उसमें time लगेगा, उसमें हम एक second में, एक minute में या एक दिन में नहीं करता हैं। और भी कोई साथ है, अगर इसमें पाटिस्पेट करना चाहें, स्वागत है। लेकिन ये बिल्कुल सही है, इस्थाई और positive है, ये स्थाई और positive दोनों, इसके परणाम सुखकारी होते हैं। एक minute की करनती के परणाम coercive होते हैं, उनमें बहुत मारकाट होती है, और बहुत दूरगामी परणाम उसमें सामने आते हैं। होल्ड अप नहीं होता से। सर, एक सोटीजी करांती मैंने भी की थी, एक minute मैं। जी सर। पांच जार लोगों का जागन होता था प्रणाओं के अंदर हमारे हैं। मैंने एक दिन एक राथ में बंद करा दिया था। अराथ तक नहीं होने दिया। इसी से जून की यह को बताना था कि इस पुष्टभु में जो आपन चर्चा कर रहे हैं। सब लोग चेर्चा करें। इसी पुष्टभु में से अगर आपन चपन की क्रांटी के बारे में जो बात करी हैं। तो बाबा साब ने जो क्रांटी की है उसको क्रांटी करना चाहिए। इसा मुझे लगता है तो यह पॉजिटिव क्रांटी के बारे मैंने सोच सब्सक्राइब करना चाहिए। संकल्प था। वो एक धीर कालीन क्रांटी का संकल्प मातर था पूरी क्रांटी नहीं। पूरी क्रांटी तो चल रहे है धीरे-धीरे करें। और देखें जैसा अभी अवशेक सर्द ने बहुत लंबे समय में होती है दीरे दीरे होती है तो उसके बाद से बहुत सारे सरकारी सेवाओं में बड़े नियोजंस में हमारे साथ ही गए इस थाइव उन्हें शोशल मुमेंट्स पाडिसिपेट किया तो यह वो क्रांती का ही पड़ाओ है दीरे-दीरे करके होगा आप द बताया था कि मतलब ग्रेजिल करांती और जो इमिडेट करांती दोनों में जो डिफरेंसे बताया आपने मैं बगवान बुद्द की बात करूंगा जो बुद्द में एक बात बोली अगर उसका मतलब जो अंतर चेतना उनकी जागी जैसे उन्होंने सोचा अपने बारे में ह हुआ है उसके बारे में सोचा कि अपने अपको पहचाने की गोशिश की अपोदीपो बबाब एक संटेंस से जो बोलते हैं अपोदीपो बबाब तो इसको एक मेंट की करांती नहीं माना जाएगा सर जो आप दीजिए सर मैं तो पहले ही कह रहा था अतुल सर्चेमन का जो निसर का कुश्चन है वो बहुत कह रहा है और वो दूसरी और लेकर जा रहे हैं उसको मेरा जो सोचने का निजरिया तो वो यही था अब आपने के लिए कर दिया बताइए सर देए अध्य दीपो बवा बुद्ध ने एक दिन में तो दिया नहीं था उसके पीछे सर नहीं मेरा कहने का मतलब है उनके माइड में एक सेकुंड में विचार उत्पन हुआ कि मुझे अपनी कोज करनी है क्रांती होगी क्रांती तो होगी विचार अगर उत्पन हो गया तो एक सेकंड में उत्पन होगी तो इमिडेट क्रांती है वो एक सेकंड में अंदर क्रांती हो जाती है ज़गा वो यहिसको फिजिकली सबके सामने आप इसको रखेंगे वह एक प्रॉससस में चला जाएगा सर उसका डीप इंपेक्ट बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है अगर हम जितने वीदर विपल के उपर कठा हो रहे हैं सभी और हम सारे लोग एक प्राण करते हैं कि हमने अपने फैमली में एक न्या ट्रेंड चलाना है हम गुड मॉर्निंग नहीं बोलेंगे हम अपने बच्च को था रिया इक हमारे रिश्तेदार आये करते थे थे तो उनको समझ नहीं आया, हमारे देश बक्तलों बड़े आगे तो यह चीज जो है हमने अपने घर में देखी और यह हम आज को आगे लेके जाएंगे तो यह बिल्कुल ठीक बात है कि यह हर घर में ऐसा होना चाहिए गुड मॉनिंग भी एक एक वे ऑफ ग्रीटिंग है वह आप कर सकते हैं लेकिन आप जैवीम अगर बोलेंगे तो उसका इंपेक्ट बहुत वह मल्टिपल टाइम पढ़ जाता है क्योंकि जो नए बच्चे घर में सुनते हैं ना यह चीजें वह आप से फिर सवाल करते हैं कि है क्या वह बात घूम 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 के जब बार-बार आती है तो उसको इंपेक्ट उतना ही जादा बढ़ सब्सक्राइब कर सकते हो ना तो इसका मतलब है कि जब किसी का मन बड़े बल्वती आवेग से किसी प्रेश्ण को बना रहा होता है उस समय उसके पीछे उसका मोटिफ क्या हो कि पीछे तो मुझे कभी मौटिफ दिखा ही नहीं है जिग्यासा तो सिच्वेशन समय के साफ से अपने अपी परवत्तन होती रहती है इसका मतलब बुद्ध का भी कोई मोटिफ नहीं कुछ नहीं था है मेरे पीड़ा क्यों थी जो उसकी जो इसकी एक होता है जैसे हम कि अपने आपके अंदर में मतल बॉडी मतल यह मेरी अपनी और संथिंकिंग है यह नहीं मानता हूं कि मैं ठीक हूं मुझे यह चीज मैंने अपने आप में फाइंड आट करनी कोशी कि तो मैंने यह पाया कि इंसान के जो अगर बॉडी को तीन हिस्सों में बाट दिया है वह शन्ड बंगुरा थोड़ी देर के लिए हैं औरदिजायर्स खतम आदमी की वह है इक्षा के साथ में वह खतम हो जाती है थोड़ी देर में पेटकी प्रोग के लिए सारी जिंद्गी बागता है वह डिजायर भी मोमेंटरी होती हैं थोड़ी देर के मगर जो हमारी मे पूरी नहीं हो पाती है एक और प्रशन एसोशेटिव इसी के साथ आपने कहा शरीर को तीन हिस्सों में बाढ़ देते हैं अपर मिडिल और लोवर आपने कहा कि लोवर जो है जो है वो सेक्षल डिजायर्स का है वीच का खाने पीने का है लाब लाज का है रुपए पैसे का है वो उपर आपकी mental desires है लेकिन हमारे इसाब से तो विचारों का केंद्र जो है आपने कहा भी अभी आपने इस्टाबिश के है यह जो कुछ भी होता है सब विचारों से चलता है शरीर का प्रतिक अंग वोपांग इवें शरीर का कोई रोम रोम भी हिलता है आखे पुपियां है अगे निकाल दिया जाए तो फिर वाफ युथा यह से न प्रॉप आणिदा के मजया है हुआ तो सर्水 इसका मतलब है कि इसी उट обязательно होकर है मैंकRR ने सब्सक्राइब के बारे में कहना तो वह ज्यादा थीक नहीं होता क्योंकि जो सिट्यूशन के अंदर में हिसाफ से इसा हुआ होगा कि अच्छा सर्ण मनुष्य में कामन क्या है पुराने समय से लेकर आधुनिक काल तक मनुष्य के बीच में आज तक वो चीज जो कौमन है वो कौन सी चीज़ है जहां तक मैं समझ पाता हूं कि वो अपने आपको जानने की कोश्य आपने जो मतल् पूछ रहा हूं कि पुराने जीवधारी से लेकर और आज तक मनुष्य में कौन सी चीज़ कौमन है जो कंटिनुवस भी और कौमन भी है कि अधिम काल से लेकर जब हम जंगली जानवर थे तब से लेकर जिस बेस पे आप समझे कि मनुष्य में कौमन क्या उसकी आदतों में उसके सभाव में जो अब भी जो में आप कहते हैं न फाइब एलिमेंट्स तो मेरे साब से तो शहएद वही है जिनको अंबात हैं काम क्रोलो मोहकार प्रिशला अब भी है इंसान जो पैदा हुआ तो यह साथ में लेकर पैदा हुआ है और आज तक वह साथ में हैं अच्छा कई ऐसा तो नहीं कि आदमी की दो ही मूलगूत आवश्यक्ता हैं जिनको क्वालिटेटिवली और पॉन्टेटिवली अलग अलग गेजिज में वह अलग अलग तरीके से अटेइन और रिटेइन करना चाहता हूं वह थी हंगर इंसेक्स सारी इंडस्टी उसी के चारों तरफ भूंगती हैं सारे इंवेंशन्स उसके चारों तरफ भूंगते हैं क्या यह सच है अटुल जी वही तो मैं बोल रहा हूं एक कामन सब त्रिश्णा तभी थी त्रिश्णा अब भी है यह बात बिल्कुल सही है अब मेरी एक उत्सुकता यह है कि एक व्यक्ति साधान व्यक्ति एक व्यक्ति के पीछे भागता है एक बहुत सारे लोगों का समू एक व्यक्ति के पीछे भागता है और वो ऐसा सोचता है समू या व्यक्ति विशेश या व्यक्ति वादी व्यक्ति कि वो जिस मार्ग से सफ प्रतिमान जब बना होगा उस समय देश काल परिस्तितियां समय सब दूसरा होगा प्रकरति के समयोजन दूसरे थे ब्रह्मान की अवस्थाएं दूसरी थी ब्रह्मान का प्रसार दूसरा था उस समय की सफलता या उस समय के स्थापित या सफल मानक क्या तत समय जिस समय कोई व सब्सक्राइब जो ब्रेन है उसको हम ऐसा मानके चलते हैं कि क्या बोले हैं उसको कोई पॉटिकलर बॉट मतलब हम डिजाइनर लाइफ जी रहे हैं डिजाइनर सोच है हमारी तो उसमें हमारा अपना कुछ भी नहीं है जो कुछ वर्ड्स वह हम यूज कर रहे हैं अपनी वकैबलरी में करें जो ठॉट्स हम दे रहे हैं जो विचार कर रहे हएं वो हमारे इंवाइनमेंट से मरे पास आए है हमारा पना तो कुछ विन है अगर हमारा अपना कुछ था तो तो वो बुत ने जो किसी को स्कुछल तो हमने नहीं पर दो कि इसकी संबावना नहीं दिखती है आप इसके कभी बुद्ध के जब मतल किसी भी किसी भी रिलिजिस स्क्रिप्ट को ले लिए हमारे इंसान के इतना वह सास ने कि उसको चैलेंज कर सके उस थो तो डैड को ही तो फॉलो किया जा रहा है मरा हुआ साप गले में डालके गुमने से तो सोड़ी साम बन जागा है क्रेटिव इटी थी आइंस्टेन है वो क्रेटिव है उसने सिस्टम को निकार दिया रिथी गोल थी अगर मानके चलते रहते हैं वो हमारे पूरवजा निकार तो गोल ही रहती सर उसकी ओवर शेप तभी पता लगे जिए उसने चैलेंज किया चैलेंज तब होता है जब हम एको सिस्टम से बाहर जाके कुछ नहीं चीज की बात करेंगे तो मेरे हिसाब से अगर रेवोलिशन होती है तो वह ने विशार से होती पुराना को कैरी करने से नहीं उता कुछ भी सर ऐसा मेरा अम पॉट सब्सक्राइब करके कोई भी एवोलिशन नहीं हो सकती सब्सक्राइब सब्सक्राइब समझाने के तरीके लगए हैं सब कुछ इसी दुनिया में घटता रहता है न्यूटन से पहले बहुत बार बहुत घटनाएं कितनी बार घटनाएं होती रहें लेकिन फिवरी तो ग्रेविटी की न्यूटन ने दिया और आज भी घटनाएं घट रही है और पहले भी घटती थी बिल्कुल सर गटनाएं घटरी हैं सिर्फ वह जो हम उसको जो जो वेशिकार को देखते हैं वो न्यूटन से नहीं देखा जाना चाहिए सर गाउंद यहाद के अंदर में छोटे-छोटे जो है जिनको हमान पड़ पर जादा जीवित है हमाने कम लिए में ऐसा कहके हम बच नहीं सकते के वह अविस्कार बिल्कुल सही है ठीक है लेकिन उनका अविसकार बड़ी सीमित और छोटे-छोटे जिसको जुगाळ भी कह सकते हैं हम उसको तोर मूल नहीं करें हम विचारों को तो और मोल नहीं करें हैं तो यह कह रहे हैं कि अशिकार हो गया कुछ निया निया गटित हुआ है वो जीवित होने का परमान है सरे कि जीवित होने से चलती है दो अम्रेका में मोदी सहाब गये थे क्या हुआ जी सर परियार सर अमेरिका में क्या बहुत खबरें आ रही है वायरे लो रही है कि वहांदी साहब के वहां पर या भार्द की काफी कि मीडिया तो बताएगा निए चीजें क्या हुआ हुआ यह कि एक गलती से आज तक की पत्रकार अंजिना उनकश्यब जी ने एक गिड़ में नगाले बजाते हुए आत्मी के साथ एक पीडियो वाइरल की और वह बाइट है लगबग 45 सेकेंड की वह से यह प्रश्ण करती है कि बताइए आप यहां कैसे आएं तो वह कहता है कि जी हम तो हमें तो बुलाया किया है विए थेस्ट कम यह फॉर एमिजमेंट उनको मोदी जी का नाम भी नहीं पता है वो क्लिप बहुत तेच चल रही है फेस्बुक पे मीडिया में तो यह है तो उस पे बहुत सारे लोग करने है जो भी इनके प्रोग्रम मोथ उसके साठ साथ लोग भी जाते है ना यह सर भारत का पैसा जाका रहा है ना बारत का पैसा यहीं स्तेमाल हो रहा है इंटरनेशनल इश्ट बनाने के लिए अ अगबारों में कुछ आ रहा है बाइडन और इनकी बात्चित्ता और मेडिया में कुछ हो रहा रहा है कि सर्वाइडन से निगेटिव एंटी फिलोसफी से हैंडी सर जीरो एंड इंफिन्टी जो आपने कहा थे कुछ नो किया था इसे और समझा दिए मेरा तो जग्यासा थी जानने की जैसे हम जीरो है जीरो सर कोई चीज जीरो कैसे हो सकती है और चीज के अपनी विल्लियो है वो अलग बात है कि हम उसको मेजर मेंट नहीं कर पा रहे तो जीरो तो नहीं होई जैसे सर हम अकाश की तरफ में हम युनिवर्स की तरफ देखते हैं है यह सब मैंने का ना कि रिफरेंस वेल लिए तुल ना में जो चीजे जो चीजे हमारे फ्रेम से इतनी छोटी होती है कि ब्यॉंड फ मेजर्मेंट होती इतनी चोटी होती है तो उनको हम जिरो कहते हैं और जिनका हमसे हमसे बड़ा साइज होता है जो साइज में इतनी बड़ जीरो कांटेबल कह सकते हैं जीरो कांटेबल आपकी जहां पर रिफरेंस रखी जाए वहीं से वैल्यू बढ़ेगी हमारे साथ अमित कुमार जुड़े हैं सर अतुल सर इन्होंने अपना अंसर डाला था कि जीरो एंड इन्फिनिटी एक ही होती है तो अमित सर अगर मेरी आवाज आ रही हो तो जला समझाने का करें अमित कुमार जी हां सर इस पर अपने बताया है सर मैं यह सोच रहा था कि कि जब कोई चीज जीरो हो जाती है तो इसका मतलब यह कि जीरो और इन्फाइनाइट स्पेस मतलब एक ही हो जाता है जब कोई की सुन्ने में हो जाती है हमारी हो जाती है तो हम सुन्ने हो जाते हैं यानि हम अनंत में मिल जाते हैं तो सुन्ने और इंफिनिटी मुझे लगता है यह की चीज़ लगता नहीं अलग अलग बता रहे हैं दोनों चीज़ तो इन में क्या डिफरेंस दोनी एक है या आतुल सर जो बता रहे हैं वो मतलब रिफरेंस को लेकर यह रिलेटिविटी थियोरी को लेकर बता रहे हैं लेकिन अगर इससे अगर अलग हटके देखा जाए क्योंकि मैंने कुछ वीडियो भी ऐसी देखी है उसमें भी यही बताया जाए कि जीरो और इंफिनिटी अगर दे अाँ से जहाब की बात करते हैं तो जीरो का नेचर होता क्या है कि रोका नेचर मैं को अलग अलग तरीके सेginheart होता है बहलते जो इन रिजोंद मुझे जलता है कि दो अलग अलग विशयगत चीजों को या विशेगत परिभाशाओं को एक साथ अंतर गुम्फित होकर ना पढ़ा जा सकता है और ना ही उसको समझा जा सकता है बिल्कुल सही बात है कि किसी साती ने कहा है कि जीरो एक सिंबल है लेकिन एक ऐसा सिंबल है जिसकी खोज इस पूरे विश्व के सभी लोग क कार्थ मेजरमेंट यहां कि जीर किसे जानल अनंत है जहां आपकी सबसे ज्यादा जो उक्वप्ड ऐस है और होरे जांड Rug कौन सी ट्रिक्स आई है होगी मेरे को लगता नहीं कि लाइट ये से कोई है दूसरी ट्रिक्स तेज चलने वाला कुछ मेजर्मेंट को पार से अपने क्या गया आप तो पार से बगारा भी आ रहे हैं अच्छा यह क्या है अब क्या करते हैं कि जितने पार्टिकल्स हैं एक्सिलिट्रेटड पार्टिकल्स का लाइट के पार्टिकल्स को भी आव ही उसकी उपर की बी लाइट्स है न इसकी उपर की फ्रिक्वेंसी पॉसिबिल आप आप अनंत में चले गए वह एक ऐसा स्पेक्ट्रम था जहां तक आप जा सकते कि फ्रिक्वेंसी में ज्यादा काम हो रहे हैं हम लोग पढ़ने हुए बहुत पुराने हो गया लग रहा है मुझे सब्सक्राइब पर बहुत नए काम हुए है लगता है कुछ सर अभी तो एक नई थेओरी आगी आपने क्वांटम इंटेंगलमेंट नहीं पढ़ा होगा अगर आपने यह चीज़ लिस्टी है सर एक और नई थेओरी है है एक नई थेओरी आई यह बहुत मज़ेदार और मुझे तो लगता है कि यह लॉट घूंग के हमें अमर होना होगा तो हमी लोगों की एज है कि हम लोग अमर होने वाले हैं हम लोग मरेंगे नहीं खुशकबरी है यह सबसे सबसे वड़ी चीज क्या है कि अभी वैग्यानिकों ने किस तरह की खोच की है कि एटमिक थेओरी में जो परमाड़ होता है वो संकोच भी करता है शरम भी करता है उसमें हया भी होती है वो इठिलाता भी है और इसे प्रूफ करके दिखाया लै उन्होंने एक जो पाटरंस बनते हैं सामने परदे पर वो इनिफाइड होते हैं लेकिन जैसे इलेक्ट्रॉनिक आई उपेन करते है और एटम को यह वरोसा हो जाता है कि कोई चीज उसे देख रही है उसका पैटर्न डिस्टॉर्ट हो जाता है और यह बार बार जब उलेक्ट्रॉनिक प्रफब्र कर गया बहुत सारे लोगों को ग्यान होता तो कहते हैं कि उनको एक तरफ से काटते रहे हैं उनको तुप नहीं होता तर्फ नहीं होता तो मेरे शाब से मेरी एपोथेटिकल थेयूरी है मैं जैसा सोचता हूँ यह मेरा आगे का विचार है कि अगर मनुष्य कभी अमर होगा तो अपने सारे sensations को सारे memory को चुकि एक atom भी उसको represent करता है और atom कभी नहीं मरता है तो अपनी memories को वह हजारों करोनों अर्बों atoms में distribute कर देगा अपनी छुटी-छुटी floppy's atom smart हो जाएंगे और मनुष्य करोनों रूप में पठती एक हमने सबसे छोटी सेल है और सेल जो है वह कई अड़ों पर माड़ों से बना है सर अरे सर तो आप इस टैनले मिलर का प्रयोग देखिया जिसने जीवन की बहुतिक प्रियाओं का अंतिनकेंद्र कोशिका कोशिका में जीवन के सारे जीवन का सारा सार है और वह प्रोटोपलाज में तो इसको एंड करेंगे तीन मिनट हो रहा है तो यह समझ में नहीं आता कि जैसे जो सर में जुएं जो पड़ जाती है किसी बच्चे को महिलाओं को तो यह जुएं कहीं होती तो नहीं उनको कोई लाता भी नहीं और वो जो आज आती है नेचर के रूप से और वही किसी और बहुत दूर कोई दूसरा बच्चा हो दूसरी महिला हो वहां भी जुँँ अगर आती है तो दोनों के जुँँ में सेमिलेरटी है यह क्या गुत्ती ह मैं समझ नहीं पाता हूं अरे सर आपने कभी पॉलिनेशन सुना होगा ना आपको लगता है मैं भी नहीं जानता है तो बस ऐसे ही बस थोड़ा-बोड़ा कहीं पढ़ा है पॉलिनेशन पढ़ा है मैंने चोटे क्लासेज में कि एक फूल यहां से दो किलोमेटर दूर होता है लेकिन अगर मदुमक्की उसे अपनी टांग में चिपका के ले आए उस पॉलिन को तो ऐसा ही वह प्रकृति का फूल दूस्य के पैदा कर देता है आपको लगता है कि बहुत सारे चोटे जो सुक्ष जीवे माइक्प्स जिने कहते हैं इस इंवायर्मेंट में करूणों अर सबूस्यक्ष है कि मीटर मेंетр में रहते हैं आपको डकन हैं उनके भी रहते हैं वह इनक्टिव स्टेट में रहते हैं आपके बालों में पहुचे अगर उनकोडे फ्नकों मोहल मिल उनके उनमें आंजा आ आ जाता है ना जैसे आप देखिए वाइरस है वाइरस पूरे इंवाइरमेंट में है फ्लीट वाइरस है सारे वाइरस घूमते रहते हैं आप सांस लेते हैं उनको एक्जेल कर देते हैं लेकिन अगर आपकी बॉड़ी की इम्मुनिटी कमजोर हुई और वो होता है जब मौसम का चेंज ओव लहाँ हैं कोई मतलब कैशन ट्राजीशनल फेज में आपके सारे इंफेक्शन गी होते हैं तो आपको यह लगता है कि जुए हो जाते हैं जुए होने की प्रक्रिया बहुत पैसर कि क्या आप जाते हैं धूलसकर जब जितने लोग बाहर जाएंगे या आपके हवा में कहीं गलती से वो वाइरस आपकी खड़की से भी आगया और एक ही आगया तो आपको जुवें हो जाएंगे बहले ही आप बहुत हाई जी नहीं लुईस पास्टर ने एक स्परिमेंट किया था एक गन्य का रस उसने पार्चामेंट की जिल्ली से बांध कर दिया और उसमें कीड़े पड़ गए थी जब कि विल्कुल शुद्ध था हवा विद्धमान थी शुरुआ कि लवा उसमें क्लब की शुरुआ की हवा में ही माइक प्रोप्स थे ना जो बंद हुई थी उसके पार्चामेंट से पहले क्योंकि कभी कोई अनाज हो गए रहे रखता है तो उसमें कीड़े आ जाते हैं जो आपने बात कही थी अमर होने की उसके उपर मैं थोड़ा सा कुछ आईडाउन करता हूं मैं प्लीज जो हम जो है जिसकी लडाई लड़ रहे हैं जान जिसके लिए संगर्श कर रहे हैं उसके इंदर में कि जो है आप सिस्टम से तो एक बार जीटके वहां पे सिस्टम मे का भी होगे कुछ अपना बना सकते हैं मगर जो हमारा जो दूसरा गैप पड़ रहा है जिस टेकनोलोजी के बेस के हम बहुत पिछड़ते हुए जा रहे हैं तो उसको कवर अपनी करते हैं तो उसके लिए जैसे आपने बताए कि हमर होने की बार जो साइंस है साइंस जो है बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर डवांस लेवल पर जा रही है आपको मालूमिए उसके तारे में तो उसके लिए बहुत बहुत ज़्यादा तेजी से काम चल रहा है अभी जो है साइंटिस्ट उसके पर रिसर्च कर रहे हैं उनके कुछ पर्जेक्स हैं जैसे अब यह आ सब्जेक्ट्स में तो अब वह क्या कर रहे हैं कुछ नेनो रॉबर्ट्स त्यार कर रहे हैं लैप्स के अंदर में बोर्ग जो है अपना सेल्स की शिप में जो अलग बहुत नेनो साइज में रॉबर्ट्स होंगे जिसको ब्लड के त्रूँ इंफ्यूज किया जाएगा बाडी से बाहर निकल जाएंगे अब वो इस रिशर्च में ये कोशिश चल दी कि उनको मतलब बैक अप में अनर्जी कहां से मिले उसको मुव करने लिए उसके उपर उसको वो बायोजिकल सेल्स की उपर में रिसाच चली बायोजिकल सेल्स क्रेट के जाए तो वो बाडी इसेा तो वेलगार में अ है और गेंशम कोशिश करेंगे अगर ऐसा हो जाए था दुनिया के इंदर में बड़ी-बड़ी जितने विब्मारिया चो मंतर हो जाएंगे मिन्टों में जाएंगी और गन्स रिफ्लेश्मेंट की तो त्यारी होई यह लैप के अंदर में और गन्स बगरा को बनाने की कोशिश चल लिए यह हार्ट किड्नी बगरा जो है लैप्स में क्रीट कर लेंगे तो सेल्स म्यूटेशन करके वो कुछ लग लगते टेक्निक्स जो भी जूस कर रहे हैं अगर होती है तो जो आप बता रहे हो कि इंसान अमर हो है तो वो फिजियोलेजिकल उसको तो रिप्लेस करते हैं मेन जो अनर्जी है उसका कंसेफ्ट को समझ से बार है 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 आप इसको ऐसे समझें आपने क्लों निंग तो समझें क्लोंग को मिक्स करिए नेनो टेक्लोजी आपने बताई दी इसके बाद बोडी के साथ जो इंटराक्टिव इंवायर्मेंट उसे बोलते हैं बोडी की पीह वैलयों पर अगर आप देखे रिसर्च बेस्ट पर हम बात करें जो आज के पुरे वर्ड की नासा की और भारत की जो टेक्नलोजिकल जो टीम है और जो उसके कॉमन पेपर से अप्रोच पेपर में अगर आप जाएंगे तो आपको यह लगेगा देखिए शरीर की सर्वाइवल की कितन अगर कोई अमेरिका में चीकेगा तो वह सकता हो कि दो-चार साल बाद वही वाइरस भारत में टहल रहा हो क्योंकि इंटरकनेक्टेट सिंक में हम लोग है और हम यह नहीं पता कर सकते कि जो हमारे पास पर्वानेंट विंट्स हैं वो किस तरफ उसको धकेल रही है और वह कहां तक मूव करके जाएगा तो बॉड़ी की पी-च वैल्यू फिर काम करती है बॉड़ी के अंदर कोई भी कैंसर का कोई आज तक लोगों ने सेट डेफिनिशन नहीं दी लेकिन जो मेजर थेओरिस्ट हैं प्रेट कैंसर के बारे में उनमें कॉमन चीज पाई जाती है कि कैंसर सेल्स की पी-च वो होती है जो 7.5 से नीचे चली जाती है और मेंटेन नहीं होती 7.5 7.5 के उपर जो जो डिजीज आती है डिजीज से मेजर कॉसे बनता दक्र प्रपा और यह जाता है कि को अगर बंती है और इस बात को कहता है ना इस शरीर में अगर खाने के बाद आपके अम लगन रहा है तो इसका मतलब है आपको शरीर की चेकिंग करनी चाहिए चाहे पेट में चाहे लीवर से चाहे गिड्नी से आपके समझ में कहीं नगई कोई प्रॉब्लम है अगर बलड की प्रॉब्लम से नीचे जाती है अब बलड की प्रॉब्लम से नीचे होता है या आपको बलड कैंसर का आप शिकार होते हैं या लोग बताते हैं जो इसकी हैं यह कह रहा था हमारे मुह में बराबर पानी आया करता था लेकिन अभी कम हो गया हमको एसी डीटी महसूस होती थी हलकी हलकी और मेरे दात भी थोड़े से वीख हो गए उसी की वजह से और मुझे कैंसर था और अभी भी हम फालो अप चेक अप लेते हैं और हम 2000 में हमारा आइडेंटीफाई हुआ था तो आपकी इस बात में हमको पूरा पूरा यह दम लगता है कि बड़ी यह जोड़दा बात है नहीं सर यह बड़ी रिसर्च है इसमें कोई शक नहीं जो बात में कहता हूं बड़ी जिम्मदारी से कहता है एसी डीडिया और कैंसर से लिंक तो ह हमारी बॉड़ी में तो हुआ है और सभी में होता है और सर क्या है ना कि अगर बॉड़ी आपकी अलकलाइन है आप यह देखें विदेश को लोग अलकलाइन के पीछे इतने पागल क्यों है क्योंकि उनके पास मेजर रिसर्च वह गाउं तक नहीं बताना चाहते इस बात को पानी की जो वैल्यू है आपके शरीर में 95 परसेंट जो वैल्यू आप डिजीज है ना वो पानी लेके जाता है पानी आप पानी के पीने पर खर्च वाइल हम लोग क्या करते हैं पानी कहीं करी पिलिते हैं और सर जब आपको पता है कि आपकी बॉड़ी के अंदर की जीवन जो है ना जीवन चक्की जीवन चैली ही पानी सबसे शुद्ध तो पानी होना चाहिए पानी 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 पीने से जब मेरे पास कोई अप्रोच नहीं था तो हम बॉइल पीते थे जिए बाद हम आरो पी रहे हैं होगा पुचीस साल के असपास से ऐसे ही पचीस से ज्यादा हो गया होगा तीस साल से आरो पी रहा हूं हो ऐसे ही कुछ होगा तो मैं देखा कि पानी जो बाहर का ऐसी नॉर्मल पानी पीने से हमको हमेशा पेट की प्रॉबलम रहा करती थी और आज कुछ हमको सजेस्ट करना चाहेंगे एसी डेटी के लिए अभी जैसे हमको रात में जबते हैं आप एक साल तक केवल मुं की रोटी और रोटी बिना चोंकिव बड़ा पुरान नुस्का बतार मुं की दाल और रोटी सिंपल रोटी बिना किसी घी तही यह किसी के बीने जे और दूसरी बात आपको ख्याल एक रखना है कि पानी का जो भी आपको वैल्यू पी सेवन पॉइंट फाइव से उपर का पानी पीजे आपके लिए जरूरी यह है कि मिनरल्स जाएं मिनरल्स खतरनाक नहीं होते हैं जिस तरह के आप डिजीज केंडर सर्वलांस में हैं उसमें आपको बॉडी की एसिडिटी पर काम करना है प्लट की पेट में इसिडिटी बनत एसिडिक ने वो इलकलाइन आप उसमें देख लीजें हमारा जो इस्ट्रक्चर होता है उसमें पता तहीं बात है घर में जैसे आरोग के पानी को मैं उसका पिएच कितना मेंटेन करूं और कैसे कर सकता हूं 7.5 से उपर 7.5 से उपर पिएच इसके लिए क्या कुछ जुआ आता है आप एक काम करिए न एक तो आप चार मटके वाली पुरानी प्रडाली अपना ये अपना आप उसमें बबूल के पेड़ का चारकूल बना लीजे घर में जैसे आप यह तो कटिन हो गया हो तो संबह न और उसमें जो सूत के धागे नहीं होते मोटे जिसे अब कभी नाड़े में इस्तेमाल करते हैं गाड़वां के उन से पानी छोड़ते ऊपर आले बकेट से आप चारकूल से पर पैबल से उसके बाद मोटी ब्रज़री से उसके बाद पार लिए जो प्री कैंडिल लगती है ना आरो की जी प्री फिल्टर उसमें आज हमने एक फिल्टर को खोला तो उसमें पूरी रस्ती लिपट रही थी पूरी रस्ती से बना हुआ था वो सब्सक्राइब करने के लिए हम ना नीमबू थोड़ा सा और काटके और एक खीरा यह यूजली डाल लो जैसे आदा कि रपी स्करके ऐसे एक नीमबू के एक नीमबू भी नहीं वन फोर्थ और उसमें डाल दो तीन चार गंटे बाद में वह पी एच वेलिव उसकी पूर्ण यहां दस लीटर पानी में दस लीटर पानी में दो नीबू पांच लीटर में डालो चाहिए पुरा पुझो भी है थोड़ा आइडिया थोड़ा आपका अलकलाइन वाटर होगा प्रोपर पर वह तो आपकी इंप्लोटीज या बेक्तिया बहुत कुछ जाएगा तो वैसे बिमार करेगा तो पानी में तो आपके लिए जहर हो गया कट करके पीश डाल एएप कितना देर चोड़ना है पांच गंटे बाद में आपको पानी पूरा प्रोपर मिलेगा पीएच साथ से उपर मिलेगा अगर माली यह फिल्टर होता है जो घरों में कुछ नहीं तो उसमें कुछ रहता है कंटेनर में रोज नीबू डाल दें और साम को खटा कि दूसरे दूसरे दिन फ्रिश डाल दें ऐसा कर सकते हैं नहीं आप आप अलक से रखेंड यह स्टोरेज में नीजिदा निकलने बाद जो भी पानी है जहां जो जो जा भी शूर करत पांच गंटे वाद में आपको प्रोपर पानी पीएच वेल्यू का मिलेगा साड़े साथ से उपर का अब बाहर निकाल दो और अगर सर किसी को और अच्छा पानी पीना है तो आप अपने आज जो ताड़ी बगारा होती है न जो निकलती है अब मेरे लिए तो संभू नहीं है यहां पर अधर फ्रेश मिल जाए प्रेक्टिकली पॉसीबल है ना रूटीन में घर में कुछ नहीं करना राट को डाल बहुत बढ़िया बताया आपने नीवू जो है वह हमने माली जे कि हमें तीन लिटर प्चार लिटर पीना है तो हमने टीन चार नीवू डाल दे एक लिटर में एक लिटर नीवू नहीं इतना नहीं डालें इस उटा है तो पूरा फिरा चाहां अब सकते हैं एक डाल सकते हैं एक आइटम भी है है हाँ बन बन परियार से बंद करने टाइम होगा है सवा पारवजी ठीके सर हाँ तुल सर किते सब्सक्राइब सब पिएं सब्सक्राइब आज की डेट में कुछ मशीन ने भी आ रखें मार्केट में राप्र के लिए वाली भी है केमिकल भर लीवी है दूसरा भी कोई है और आतोर यह मैंने भी लवाते हैं लो काफी इस तरह लो यह उसी दासा है आप फिल्टर जो तो है यह उत पानी है हमारे पास उसमें दालो अल्कलाइन हो गया विद्द पर इंग अब तरह आपने घर में भी बना सकते हैं जैंग यह घर कही हो गया तो आप नेचरली अलकलाइन वाटर हो गया यह अधरी आप अने बनाया अगर ना योज करते हैं सब्सक्राइब अधोर जी जी सर अटका सुत्र संचलन अपने बहुत बढ़िया किया थाइंग यू सर अधाई हो थाई हो थाई हो थाई हूए जैभी म सर जैभी म सबीको जैभी म गावा नाम लेने मिट जाते सो तक है आज की स्राइब से यास माम थोतिय बहुलो बग्वान बूत की जैभी म सरस्वी शात्यों को गुड नाइट गुड नाइट नाइट दम प्राद राद दि जाविम से भी साथ गुड नाइट जाइट जाज से भी साथ जाइट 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 कर दो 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 कर